चलिए आगे बढ़ते हैं। वैज्ञानिक परिदृश्य, रक्षा, अंतरिक्ष, चिकित्सा एवं पर्यावरणीय विज्ञान संबंधी अद्यतन घटनाक्रम की प्रस्तुति। इसमें क्वेश्चन देखते हैं। हाल ही में खोजी गई अल्जाइमर की नई दवा का नाम क्या है? क्या नाम है? डोनानेमैब, जुलाई 2023 में खोजी गई है। खाद्य और कृषि के लिए आनुवंशिक संसाधनों पर आयोग C G R A F C G R F A का 19वां सत्र कहाँ आयोजित किया गया? कहाँ आयोजित किया गया ये? रोम, इटली में, 17 से 21 जुलाई 2023 को। खाद्य और कृषि के लिए जैव विविधता के घटकों पर चर्चा करने के लिए एकमात्र स्थायी मंच कौन सा है? C G R F A। इसकी स्थापना कब की गई थी? वर्ष 1983 में की गई थी इसकी स्थापना। भारत सहित इस आयोग में कुल कितने सदस्य हैं? 179। ओपन एआई के द्वारा लॉन्च किए गए एक क्रिप्टो करेंसी प्रोजेक्ट का क्या नाम है? वर्ल्ड कॉइन, 24 जुलाई 2023। यह किसके द्वारा लॉन्च की गई थी? सैम अल्टमैन, ओपन एआई के सीईओ के द्वारा। भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसरो ने किस देश के 7 उपग्रहों को सफलतापूर्वक प्रक्षेपित किया है? किस देश के किया है? सिंगापुर के। 30 जुलाई 2023 को। ये उपग्रह किस रॉकेट से प्रक्षेपित किए गए हैं? P S L V C fifty six. उपग्रहों का प्रक्षेपण कहाँ से किया गया? श्रीहरिकोटा सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र। मलेरिया और डेंगू से निपटने के लिए आंध्र प्रदेश में किस मछली का इस्तेमाल किया जा रहा है? गंबूशिया मछली का इस्तेमाल किया जा रहा है। डब्ल्यू एच ओ के अनुसार भारत में डिप्थीरिया, पर्टुसिस और टिटनेस D P T three टीकों की तीसरी खुराक के लिए कवरेज दर वर्ष 2022 में बढ़कर कितनी हो गई थी? तिरानवे प्रतिशत हो गई थी 18 जुलाई 2023 को। यह महामारी पूर्व वर्ष 2019 में कितनी थी? इक्यानवे प्रतिशत थी। दक्षिण भारत में आमतौर पर पाए जाने वाले विदेशी सिकाड़ा एक कीट, सिकाड़ा एक कीट है, को भारतीय नामकरण क्या दिया गया है? क्या नाम दिया गया? पुराण चिवैदा, 16 जुलाई 2023 को। प्रतिवर्ष पाई सन्निकट दिवस कब मनाया जाता है? जुलाई 2022।
राष्ट्रीय थर्मल इंजीनियर दिवस कब मनाया जाता है? 24 जुलाई को मनाया जाता है। चांद के दक्षिणी ध्रुव पर पहुंचने वाला दुनिया का पहला देश कौन बन गया है? भारत, 23 अगस्त 2023 को। भारत चांद पर पहुंचने वाला कौन सा देश बन गया है? चौथा। अन्य तीन देश कौन कौन से हैं? यूएसए, रूस और चीन। चंद्रयान तीन में शामिल है स्वदेशी propulsion module, lander lander module Vikram और एक रोवर प्रज्ञान। चंद्रयान थ्री कब लॉन्च किया गया था? चौदह जुलाई 2023 को। चंद्रयान थ्री कहाँ से लॉन्च किया गया था? सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र श्रीहरिकोटा, आंध्र प्रदेश से। चंद्रयान थ्री किस रॉकेट से लॉन्च किया गया था? L V M three M four. किसने गर्भावस्था के दौरान बच्चे की सुरक्षा के लिए महिलाओं में उपयोग के लिए पहले respiratory syncytial virus R S V vaccine को मंजूरी प्रदान की है? अमेरिका के खाद्य एवं औषधि प्रशासन एफ डी ए 21 अगस्त 2023 को। इस वैक्सीन का विकास किसके द्वारा किया गया है? फाइजर के द्वारा। The Lancet the Lancet rheumatology journal में प्रकाशित नए शोध के अनुसार वर्ष 2050 तक विश्व स्तर पर कितने लोगों के ऑस्टियो आर्थराइटिस से पीड़ित होने का अनुमान है? लगभग एक अरब। वर्तमान में 30 वर्ष या उससे अधिक आयु की दुनिया की कितनी आबादी ऑस्टियोआर्थराइटिस से पीड़ित है? 15%। यह डाटा कितने देशों ने यह डाटा कितने देशों से लिया गया है? 200 से अधिक। सिंगापुर अंतर्राष्ट्रीय मैथ ओलंपियाड चैलेंज में तिरुपति के राजा अनिरुद्ध श्री राम ने कौन सा पदक जीता है? रजत पदक जीता है। हाल ही में कौन सा चंद्रमा मिशन चंद्रमा से टकराकर दुर्घटनाग्रस्त हो गया? लूना 25। यह किस देश का चंद्रमा मिशन था? रूस का। हाल ही में पहले स्वाति मार्क दो माउंटेन रडार को कहाँ शामिल किया गया? भारतीय सेना में। स्वदेशी रूप से इसे किसने विकसित किया? भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड ने। खगोल विज्ञान और खगोल भौतिकी पर सोलहवें अंतर्राष्ट्रीय ओलंपियाड का आयोजन कहाँ किया गया? चोरजो पोलैंड में किया गया है, 10 से 20 अगस्त 2023।
भारत ने इस ओलंपियाड में कौन सी रैंक हासिल की है? दूसरी। भारत ने इस ओलंपियाड में कितने पदक जीते? पांच, चार स्वर्ण और एक रजत पदक। ओलंपियाड में पहले स्थान पर कौन सा देश रहा है? United Kingdom. Leh में परीक्षण के आधार पर इंट्रासिटी हाइड्रोजन बसों का संचालन किसके सहयोग से किया जाएगा? एनटीपीसी, 17 अगस्त 2023। एनटीपीसी वर्ष 2032 तक कितनी गीगावाट नव, नवीकरणीय ऊर्जा क्षमता हासिल करने के लिए प्रतिबद्ध है? 60 गीगावाट। नमो 108 किसकी एक प्रजाति है? कमल पुष्प की। 19 अगस्त 2023। कमल की इस प्रजाति में कितनी पंखुड़ियां हैं? 108 हैं। इसका विकास किसके द्वारा किया गया है? राष्ट्रीय वनस्पति अनुसंधान संस्थान लखनऊ के द्वारा। कमल पुष्प की इस प्रजाति का अनावरण किसके द्वारा किया गया? केंद्रीय मंत्री जितेंद्र सिंह के द्वारा। मिशन लोटस किसके द्वारा लॉन्च किया गया? केंद्रीय मंत्री जितेंद्र सिंह के द्वारा लखनऊ में। राष्ट्रपति वनस्पति अनुसंधान संस्थान लखनऊ द्वारा विकसित एलोवेरा की नई प्रजाति का नाम क्या है? N B R I Nihar. राष्ट्रीय वनस्पति अनुसंधान संस्थान लखनऊ के निदेशक कौन है? Doctor Ajit Kumar Shasni. H E एक हजार पाँच एक हजार चार सौ उनतालीस नामक अनोखे तारे की खोज किसके द्वारा की गई? भारतीय खगोल भौतिकी संस्थान के वैज्ञानिकों द्वारा। यह संस्थान कहाँ स्थित है? बेंगलुरु में। किस देश ने कोविड नाइन्टीन के ओमिक्रॉन वेरिएंट वेरिएंट के नए सब वेरिएंट का पता लगाया है? कुवैत ने 15 अगस्त 2023 को। इस सब वेरिएंट का क्या नाम है? ई जी पॉइंट फाइव। हाल ही में नासा का कौन सा यान लगभग 17 वर्ष बाद पहली बार पृथ्वी के निकट से गुजरा? स्टेरियो ए, 17 अगस्त 2023 को। अगस्त 2023 में किस जगह जनरेटिव एआई उत्कृष्टता केंद्र का शुभारंभ किया गया? यार्डी स्कूल ऑफ एआई। किस कंपनी ने इसका शुभारंभ किया? विप्रो लिमिटेड ने। विप्रो ने किस संस्था की साझेदारी में साझेदारी में इसका शुभारंभ किया? आईटीआई दिल्ली। भारत का पहला केरोसिन ऑक्सीजन संचालित रॉकेट किसके द्वारा प्रक्षेपित किया जाएगा? अग्निकुल कॉस्मोस के द्वारा। भारत की पहली लॉन्ग रेंज लंबी दूरी रिवॉल्वर का क्या नाम है? प्रबल। इसका निर्माण किसके द्वारा किया गया है? Advanced advanced weapons and A W E I L के द्वारा। A W E I L कहाँ स्थित है? कानपुर, उत्तर प्रदेश। मानव रहित हवाई प्रणाली ड्रोन के लिए देश का पहला सामान्य परीक्षण केंद्र कहाँ स्थापित किया जाएगा? तमिलनाडु में।
कितने करोड़ रुपए की लागत से स्थापित किया जाएगा? 45 करोड़ रुपए। हाल ही में चर्चा में रही अब तक की सबसे पुरानी आकाशगंगा का क्या नाम है? मैसी गैलेक्सी। मैसी गैलेक्सी के की खोज किसके द्वारा की गई थी? जेम्स वेब स्पेस टेलीस्कोप के द्वारा। किस देश में अब तक की सबसे छोटी व्हेल के अवशेष प्राप्त हुए हैं? मिस्र। इस व्हेल का संबंध किस विलुप्तप्राय कुल से है? वसिलोसॉरिडी। इस व्हेल का वैज्ञानिक नाम क्या है? टुट टुटसेटस रेयानेंसिस। यह अवशेष कितने वर्ष पुराना है? लगभग 41 मिलियन वर्ष। हाल ही में वैज्ञानिकों ने किस महासागर में अंटार्कटिक स्ट्रॉबेरी फीदर नामक जीव की खोज की? अंटार्कटिक महासागर में। अंटार्कटिक स्ट्रॉबेरी प्रजाति में कितनी भुजाएं हैं? 20। किस देश के वैज्ञानिकों ने टूटे दांतों को पुनः उगाने की कवायद शुरू की? जापान। इसका क्लिनिकल परीक्षण कब किया जाएगा? जुलाई 2024 में। हाल ही में मणिपुर सैलामेंडर की नई प्रजाति कहाँ खोजी गई? जयमेंग झील में। इस नई प्रजाति का क्या नाम है? टाइलोटोट्रिटोन जयमेंग। हाल ही में खबरों में रहा पिंक वॉलवॉर्म क्या है? यह एक कीट है। पिंक वॉलवॉर्म कीट से मुख्यतः कौन सी फसल प्रभावित होती है? कपास। पिंक वॉलवॉर्म का वैज्ञानिक नाम क्या है? पेक्टिनोफेरा गॉसिपिएला। किस देश ने चंद्रमा के लिए लूना 25 मिशन प्रक्षेपित किया है? रूस ने 10 अगस्त 2023 को। इसे किस अन्य नाम से जाना जाता है? लूना ग्लोब के नाम से। Sorry, Luna globe lander, Luna globe 1 के नाम से। इसे किस रॉकेट द्वारा लॉन्च किया गया है? सोयुज 2.1 बी। इसे कहाँ से प्रक्षेपित किया गया है? वोस्तोचन कॉस्मोड्रोम रूस से। लिम्फेटिक फाइलेरियासिस के लिए वार्षिक राष्ट्रव्यापी मास ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन एमडीए पहल के दूसरे चरण का उद्घाटन किसके द्वारा किया गया? डॉक्टर मनसुख मांडविया। डॉक्टर मनसुख मांडविया केंद्रीय स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्री के द्वारा 10 अगस्त 2023 को। दूसरा चरण कितने राज्यों को कवर करेगा? 9 राज्यों को। यह चरण 9 राज्यों के कितने जिलों को कवर करेगा? 81 जिलों को। भारत में लिम्फेटिक फाइलेरियासिस के उन्मूलन का लक्ष्य कब तक रखा गया है? वर्ष 2027 तक। उस निजी फर्म का नाम बताइए जिसे इसरो भारतीय मिनी सैटेलाइट एक I am S एक सैटेलाइट बस तकनीक हस्तांतरित करेगा। Alpha design technologies private limited A D T L Bengaluru.
2 अगस्त 2023 को। कौन सा आईओटी आधारित स्वचालित मृदा परीक्षण कृषि विज्ञान सलाहकार प्रणाली हैदराबाद में लॉन्च किया गया? भूदृष्टि विजन। भू विजन संयुक्त रूप से किसके द्वारा विकसित किया गया है? भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद, भारतीय चावल अनुसंधान संस्थान और कृषि तंत्र के द्वारा। मेशियर सत्तावन क्या है जिसकी तस्वीरें जेम्स वेब स्पेस टेलीस्कोप द्वारा ली गई हैं? रिंग नेबुला, 4 अगस्त 2023। सत्रह सौ उन्यासी ईस्वी में खोजा गया रिंग नेबुला किस तारामंडल में स्थित है? लायरा। भारत द्वारा खदान का पता लगाने के लिए लॉन्च किए गए स्वायत्त अंडर वाटर का पहला अंडर वाटर वाहन का नाम बताइए। क्या नाम है? नीराक्षी, 28 जुलाई 2023 को। यह अपनी तरह का पहला स्वायत्त अंडर वाटर वाहन एयूवी किसके सहयोग से बनाया गया है? Garden Reach Ship Builders and Engineers Limited और Aerospace Engineering Private Limited. National Aerospace प्रयोगशाला एनएएल द्वारा अनावरण किए गए एयरबोट का नाम बताइए जो जल निकायों से कचरे को हटाने का कार्य करेगा। जल दोस्त एयरबोट। बंगाल की खाड़ी के तट पर दुर्लभ पीले पेंट वाला सांप, दुर्लभ पीले पेंट वाला सांप कहाँ पाया गया था? दीघा तट पर। यूरोपीय संघ की जलवायु वेधशाला के अनुसार पृथ्वी पर अब तक का सबसे गर्म महीना कौन सा दर्ज किया गया है? जुलाई 2023, 8 अगस्त 2023। इससे पूर्व सबसे गर्म महीना कौन सा रहा? जुलाई 2019। विश्व स्वास्थ्य संगठन ने किन देशों में रूबेला उन्मूलन की घोषणा की? भूटान एवं तिमोर लेस्ते में 21 जुलाई 2023 को। देश के पहले डिजिटल साइंस पार्क के पहले चरण का उद्घाटन कहाँ किया गया? तिरुवनंतपुरम केरल में किया गया 1 अगस्त 2023 को। किस राज्य ने देश के पहले हाइड्रोजन ईंधन से संबंधित उद्योग को मंजूरी प्रदान की है? झारखंड, 29 जुलाई 2023 को। झारखंड में ऐसे उद्योग कहाँ लगाए जाएंगे? जमशेदपुर में। ग्लोबल टोबैको एपिडेमिक, एपिडेमिक 2023 रिपोर्ट किसके, किसने जारी की है? विश्व स्वास्थ्य संगठन डब्ल्यू एच ओ ने 31 जुलाई 2023 को। यह रिपोर्ट का कौन सा संस्करण है? नौवां संस्करण है। रिपोर्ट का शीर्षक क्या है? Protect people from tobacco smoke. अंतर्राष्ट्रीय व्हेलिंग आयोग द्वारा मछली की किस प्रजाति के विलुप्त होने की पहली चेतावनी जारी की गई है? वाक्विटा पोरपोइज, वाक्विटा पोरपोइज। 7 अगस्त 2023 को इसके विलुप्त होने की चेतावनी जारी की गई। इस मछली की नाममात्र की उपस्थिति कहाँ पाई जाती है? कैलिफोर्निया की खाड़ी में पाई जाती है। किस रॉकेट के द्वारा 22 स्टारलिंक उपग्रहों को लॉन्च किया गया है? फाल्कन 9। फाल्कन 9 से उपग्रहों को किस कक्षा में लॉन्च किया गया? लो अर्थ ऑर्बिट LEO। 22 Starlink 22 Starlink उपग्रहों को कहाँ से लॉन्च किया गया है? फ्लोरिडा यूएसए से। किस कंपनी द्वारा उपग्रहों को लॉन्च किया गया है? स्पेस एक्स के द्वारा। फाल्कन 9 रॉकेट की मुख्य विशेषता क्या है? पुनः प्रायोज्य दो चरणों वाला रॉकेट है ये। स्पेस एक्स की स्थापना कब हुई थी? वर्ष 2002 में। स्पेस एक्स का मुख्यालय कहाँ है? कैलिफोर्निया यूएसए में है। लोकसभा में दी गई जानकारी के अनुसार भारत में कौन सी मानवयुक्त वैज्ञानिक पनडुब्बी सबमर्सिबल विकसित की गई है? मत्स्य 6000। कॉलेज एवं विश्वविद्यालयों के छात्रों के लिए भारत के सबसे बड़े हैकथॉन के तीसरे संस्करण का आयोजन कहाँ किया गया है? यूएसटी तिरुवनंतपुरम में। अगस्त 2023 में इसका आयोजन किया गया। इसे हैकथॉन का इस हैकथॉन का नाम क्या है? D three code, D तीन कोड। यूएसटी क्या है? एक अग्रणी डिजिटल परिवर्तन समाधान कंपनी। भारतीय web browser development challenge IWBDC कहाँ शुरू किया गया? नई दिल्ली में 9 अगस्त 2023 को शुरू की, किया गया। इसकी शुरुआत किसके द्वारा की गई है? इलेक्ट्रॉनिक और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय के द्वारा। किसने छात्रों के लिए nation national space innovation challenge NSIC 2023 शुरू किया है? अटल इनोवेशन मिशन और नीति आयोग के द्वारा 11 अगस्त 2023 को। इस चैलेंज को किसके सहयोग से शुरू किया गया है? इसरो और नवार्स एडुटेक के द्वारा। राष्ट्रीय अंतरिक्ष नवाचार चुनौती का मुख्य उद्देश्य क्या है? स्कूली छात्रों की अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी में रुचि जगाना। इसका आयोजन किसके द्वारा किया जा रहा है? केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड सीबीएसई के द्वारा। विश्व स्वास्थ्य संगठन ने किस कोविड स्ट्रेन को वेरिएंट ऑफ इंटरेस्ट घोषित किया है? एरिस कोविड स्ट्रेन को। ग्रेफीन और ऑरोरा कार्यक्रम कहाँ शुरू किया गया है? कोच्चि केरल में शुरू किया गया है 14 अगस्त 2023 को। अब चलिए संक्षिप्तियां देख लेते हैं। संक्षिप्तियां: चर्चित व्यक्ति, चर्चित स्थल, संघ संगठन, योजना परियोजना, ऑपरेशन अभियान, चर्चित पुस्तकें, पुरस्कार, शब्द संक्षेप तथा और भी बहुत कुछ। तो चलिए।
आगे बढ़ते हैं। वित्तीय रिपोर्टिंग और नियंत्रण पर हाल के घटनाक्रम और चुनौतियों के संदर्भ में तीसरे अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन का आयोजन कहाँ किया गया? नई दिल्ली में किया गया 21 जुलाई 2023 को। इस अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन का आयोजन किसके द्वारा किया गया? एसोचैम के द्वारा। राष्ट्रीय वित्तीय रिपोर्टिंग प्राधिकरण एनएफआरए के वर्तमान अध्यक्ष कौन है? डॉक्टर अजय भूषण प्रसाद पांडे। राष्ट्रीय वित्तीय रिपोर्टिंग प्राधिकरण एनएफआरए का गठन कब किया गया था? 1 अक्टूबर 2018 को इसका गठन किया गया था। Associated Chambers of Commerce and Industry of India ASSOCHAM का गठन कब किया गया? वर्ष 1920 में। एसोचैम के वर्तमान अध्यक्ष कौन है? अजय सिंह। एसोचैम का मुख्यालय कहाँ स्थित है? नई दिल्ली। राष्ट्र राष्ट्रीय तटीय अनुसंधान केंद्र का रजत जयंती समारोह कब मनाया गया? 22 जुलाई को। रजत रजत जयंती कितने वर्ष के उपलक्ष्य में मनाया जाता है? 25 वर्ष के उपलक्ष्य में। राष्ट्रीय तटीय अनुसंधान केंद्र की स्थापना कब की गई थी? वर्ष उन्नीस सौ अट्ठानवे में। राष्ट्रीय तटीय अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थित है? चेन्नई में स्थित है ये। राष्ट्रीय तटीय अनुसंधान केंद्र किस मंत्रालय के अधीन कार्य करता है? पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय, भारत सरकार के अधीन। राष्ट्रीय तटीय अनुसंधान केंद्र के वर्तमान डायरेक्टर कौन है? Doctor M V Ramana Murthy. अंतर्राष्ट्रीय चंद्रमा दिवस कब मनाया जाता है? 20 जुलाई को। यह दिवस किससे संदर्भित है? अपोलो 11 चंद्र मिशन से। राष्ट्रीय आम दिवस कब मनाया जाता है? 22 जुलाई को। प्रथम भारतीय स्वतंत्रता संग्राम में महत्वपूर्ण भूमिका निभाने वाले मंगल पांडे की जयंती प्रतिवर्ष कब मनाई जाती है? 19 जुलाई को। किस व्यक्ति को जगुआर लैंड रोवर का मुख्य कार्यकारी अधिकारी नियुक्त किया गया है? एड्रियन मार्डेल को। अमेरिका के केविन केविन मिटनिक का उनसठ वर्ष की अवस्था में निधन हो गया। वह क्या थे? कंप्यूटर हैकर थे वो। 16 जुलाई 2023। भारत की जी ट्वेंटी अध्यक्षता के तहत चौथी रोजगार कार्य समूह ईडब्ल्यूजी की बैठक कहाँ आयोजित की गई थी? इंदौर में की गई, इंदौर मध्य प्रदेश में की गई थी 19 जुलाई 2023 को। इस बैठक में भारत द्वारा प्रस्तुत असंगठित श्रमिकों और राष्ट्रीय कैरियर सेवा पर दुनिया के सबसे बड़े डाटाबेस का नाम क्या है? ई श्रम। जीईएम पोर्टल के माध्यम से खरीद हेतु किस मंत्रालय को बेस्ट एंगेजमेंट श्रेणी में पुरस्कार प्रदान किया गया है? कोयला मंत्रालय में 20 जुलाई 2023 को। राइजिंग स्टार श्रेणी में किसे पुरस्कार प्रदान किया गया है? कोल इंडिया लिमिटेड को। टाइमली पेमेंट श्रेणी में किसे पुरस्कार प्रदान किया गया है? एनएलसी इंडिया लिमिटेड को।
उनसठ में उनहत्तरवें फिल्म फेयर पुरस्कार की मेजबानी कौन सा राज्य करेगा? गुजरात। इस आयोजन इसका आयोजन किस वर्ष किया जाएगा? वर्ष 2024 में। इसके लिए किन के मध्य समझौता ज्ञापन हस्ताक्षरित हुआ? World wide media प्राइ world wide media private limited तथा tourism corporation of Gujarat limited 19 जुलाई 2023 को। अड़सठवां फिल्म फेयर पुरस्कार कहाँ आयोजित हुआ था? मुंबई में। राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन प्राधिकरण प्राधिकरण का सलाहकार किसे नियुक्त किया गया? सफ़ी एहसान रिजवी को। ये वर्तमान में किस पद पर है? विशेष विशेष निदेशक इंटेलिजेंस ब्यूरो के पद पर। रूरल बॉस पार्टनर्स फोरम का दो दिवसीय राष्ट्रीय सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया? नई दिल्ली में 21 से 22 जुलाई 2023 को। इस सम्मेलन का विषय क्या है? स्वच्छ सुजल भारत की दिशा में प्रगति में तेजी। इस सम्मेलन का उद्घाटन किसके द्वारा किया गया? केंद्रीय मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत के द्वारा। रूरल बॉस पार्टनर्स फोरम किसके अंतर्गत कार्य करता है? पेयजल और स्वच्छता विभाग, जल शक्ति मंत्रालय के अंतर्गत। इस्पात क्षेत्र और डीकार्बोनाइजेशन से जुड़े मुद्दों पर सहयोग के लिए भारत जापान के बीच द्विपक्षीय बैठक कहाँ आयोजित की गई? नई दिल्ली में 20 जुलाई 2023 को। राग प्रकाश पुस्तक के लेखक कौन हैं? डॉक्टर ओम प्रकाश कौल। भारत में जी ट्वेंटी सम्मेलन के तहत एस ट्वेंटी साइंस ट्वेंटी बैठक का आयोजन कहाँ किया गया? 21 से 22 जुलाई 2023 को कोयम्बटूर तमिलनाडु में किया गया। एज द व्हील टर्न्स नामक पुस्तक का विमोचन किसने किया? एम वेंकैया नायडू भारत के पूर्व उपराष्ट्रपति ने किया था 20 जुलाई 2023 को। इस पुस्तक के लेखक कौन है? रंजीत प्रताप। अंतर्राष्ट्रीय एयर एरोस्पेस अंतर्राष्ट्रीय एरोस्पेस एवं रक्षा प्रदर्शनी 2023 का आयोजन कहाँ किया जाएगा? सियोल में किया जाएगा, दक्षिण कोरिया में, 17 से 22 अक्टूबर 2023। संस्थानों की सीमाओं से परे मानसिक स्वास्थ्य विषय विषय पर राष्ट्रीय सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया? नई दिल्ली में 26 जुलाई 2023। विश्व हेपेटाइटिस दिवस कब मनाया जाता है? 28 जुलाई को। भारतीय रिजर्व बैंक द्वारा साउथ इंडियन बैंक के प्रबंध निदेशक और सीईओ के रूप में किसकी नियुक्ति को मंजूरी प्रदान की गई है? पी आर शेषाद्री को। इनकी नियुक्ति कितने वर्षों के लिए की गई है? तीन वर्षों के लिए। यह नियुक्ति कब से प्रभावी होगी? एक एक अक्टूबर 2023 से। सद्भावना दिवस कब मनाया जाता है? 20 अगस्त को। यह दिवस किस उपलक्ष्य में मनाया जाता है? पूर्व प्रधानमंत्री राजीव गांधी की जयंती के उपलक्ष्य में। वरिष्ठ नागरिक।
विश्व वरिष्ठ नागरिक दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? 21 अगस्त को। धर्म या विश्वास के आधार पर हिंसा के पीड़ितों का दिवस कब मनाया जाता है? 22 अगस्त को। जी ट्वेंटी के तहत डिजिटल इनोवेशन अलायंस DIA शिखर सम्मेलन की चौथी बैठक का आयोजन कहाँ किया गया है? बेंगलुरु में। बेंगलोर में 17 से 18 अगस्त 2023। इस डिजिटल इनोवेशन अलायंस DIA शिखर सम्मेलन का उद्घाटन किसने किया? राजीव चंद्रशेखर, केंद्रीय कौशल विकास और उद्यमिता तथा उद्यमिता तथा इलेक्ट्रॉनिक और सूचना प्रौद्योगिकी राज्य मंत्री ने। डीआरडीओ के पूर्व अध्यक्ष जिनका हाल ही में निधन हो गया कौन थे? डॉक्टर बी एस अरुणाचलम थे। 16 अगस्त 2023 को इनका निधन हो गया। वर्ष 2023 में पारसी नववर्ष नवरोज कब मनाया जाता है? 16 अगस्त 2023 को। दास व्यापार और उनके उन्मूलन की स्मृति के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस कब मनाया जाता है? 23 अगस्त को। पहली बार इस दिवस को कब मनाया गया था? वर्ष उन्नीस सौ अट्ठानवे में। इन्हें किन्हें नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल एनजीटी का अध्यक्ष नियुक्त किया गया? जस्टिस प्रकाश श्रीवास्तव को। विश्व मच्छर दिवस वर्ल्ड मॉस्किटो डे कब मनाया जाता है? 20 अगस्त को। यह दिवस किसकी स्मृति में मनाया जाता है? मलेरिया परजीवी की खोज की स्मृति में। इसकी खोज किसने की थी? सर रोनाल्ड रॉस ने। इसकी खोज कब की गई थी? 20 अगस्त अठारह सौ सत्तानवे को। इस खोज के लिए इन्हें चिकित्सा विज्ञान के क्षेत्र में किस वर्ष नोबेल पुरस्कार प्रदान किया गया था? वर्ष 1902 में। सशक्त महिला आइकन पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया? मायरा ग्रोवर को। यह पुरस्कार किसके द्वारा प्रदान किया गया? हाउस ऑफ लॉर्ड्स यूके की संसद के द्वारा। मायरा ग्रोवर कौन है? लेखिका हैं, नई दिल्ली सोशल वर्कर्स एसोसिएशन की सचिव। विश्व शेर दिवस कब मनाया जाता है? 10 अगस्त को। 10 अगस्त को विश्व शेर दिवस के रूप में मनाए जाने की शुरुआत कब हुई थी? वर्ष 2013 में। भारत की जी ट्वेंटी अध्यक्षता पर समन्वय समिति की सातवीं बैठक की अध्यक्षता किसके द्वारा की गई? डॉक्टर पी के मिश्र, प्रधान सचिव प्रधानमंत्री, 8 अगस्त 2023। भारत की जी ट्वेंटी अध्यक्षता में शिखर सम्मेलन कब आयोजित होगा? 9 से 10 सितंबर 2023 के मध्य। भारत वियतनाम संयुक्त व्यापार उप आयोग की पांचवी बैठक का आयोजन कहाँ किया गया? नई दिल्ली में किया गया, 7 से 8 अगस्त 2023। इस उप आयोग की चौथी बैठक कब आयोजित की गई थी? वर्ष 2019 में। भारत और वियतनाम के बीच वर्ष 2022-23 के दौरान कितने डॉलर का द्विपक्षीय व्यापार संपन्न हुआ था? 14.70 बिलियन अमेरिकी डॉलर। वियतनाम का भारत के साथ व्यापारिक साझेदारी में कौन सा स्थान है? 23वां स्थान है।
तेरहवीं ब्रिक्स व्यापार मंत्रियों की बैठक में भारत का प्रतिनिधित्व किसके द्वारा किया गया? केंद्रीय मंत्री पीयूष गोयल के द्वारा 7 अगस्त 2023 को। ब्रिक्स की अध्यक्षता किसके द्वारा की जा रही है? दक्षिण अफ्रीका के द्वारा। वर्ष 2023 के लिए वृक्ष का, ब्रिक्स का विषय क्या है? वृक्ष ऑफ अफ्रीका। पारस्परिक रूप से त्वरित विकास, सतत विकास और समावेशी बहुपक्षवाद के लिए साझेदारी। ब्रिक्स देशों की पहली शिखर स्तर की आधिकारिक बैठक बैठक कहाँ आयोजित की गई थी? येकतेर येकतेरिनबर्ग येकतेरिनबर्ग रूस, वर्ष 2009 में। ब्रिक्स बैंक का मुख्यालय कहाँ है? शंघाई, चीन में। ब्रिक्स बैंक जिसे न्यू डेवलपमेंट बैंक एनडीबी कहते हैं, इसकी स्थापना हेतु कब समझौता किया गया? 15 जुलाई 2014 को। इसका संचालन कब से प्रारंभ हुआ? 21 जुलाई 2015 से। वर्तमान समय में ब्रिक्स बैंक का अध्यक्ष कौन है? दिल्मा वाना रूसेफ। मूल रूप से ब्रिक्स शब्द किसके द्वारा दिया गया? ब्रिटिश अर्थशास्त्री जिम ओ नील के द्वारा। उड़ीसा उच्च न्यायालय के तैंतीसवें मुख्य न्यायाधीश के रूप में किसने शपथ ली थी? सुभाषिश तलपात्रा ने ली 8 अगस्त 2023 को। राष्ट्रीय हथकरघा दिवस हथकरघा दिवस मनाने के लिए किस नाम से एक प्रदर्शनी का आयोजन किया गया? हस्तवेम, 7 अगस्त 2023। इसका आयोजन कहाँ किया गया? निफ्ट मुंबई परिषद महाराष्ट्र में। इसका आयोजन किसके द्वारा किया गया? निफ्ट मुंबई के द्वारा। यह प्रदर्शनी लोगों के लिए कब तक खुली रहेगी? यह खुली रही यह प्रदर्शनी लोगों के लिए कब तक खुली रही? 15 अगस्त 2023 तक। मैपिंग तिब्बत नामक प्रदर्शनी का उद्घाटन कहाँ किया गया? तिब्बत संग्रहालय धर्मशाला हिमाचल प्रदेश में 7 अगस्त 2023 को। अफ्रीका में हेल्थ केयर विस्तार के लिए किसे ग्लोबल लीडर अवार्ड 2023 से सम्मानित किया गया? जयेश सैनी को। यूएसए द्वारा नागासाकी पर परमाणु बम कब गिराया गया था? 9 अगस्त 1945 को। आदि पेरक्कु महोत्सव कब मनाया जाता है? आदि माह तमिलनाडु के 18वें दिन। वर्ष 2023 में यह महोत्सव कब मनाया गया? 3 अगस्त को। यह महोत्सव किसके प्रतीक के रूप में मनाया जाता है? तमिलनाडु में मानसून के प्रारंभ में। प्रेस इंफॉर्मेशन ब्यूरो पीआईबी का प्रधान महानिदेशक किसे नियुक्त किया गया? सत्येंद्र प्रकाश को 1 अगस्त 2023 को। पीआईबी का गठन किस वर्ष हुआ था? वर्ष 1919 में। इसका मुख्यालय कहाँ स्थित है? नई दिल्ली में। कैबिनेट सचिव राजीव गाबा का कार्यकाल कितने वर्ष के लिए बढ़ा दिया गया है? एक वर्ष के लिए 3 अगस्त 2023 को। किस उपग्रह कार्यक्रम के तहत विभिन्न डिजिटल शास्त्रीय कला संग्रह को चंद्रमा पर भेजा जाएगा? चंद्र कोडेक्स, लूनार कोडेक्स, 3 अगस्त 2023। आईसीएआई आईसीएआई की दक्षिणी भारत क्षेत्रीय परिषद की सबसे कम उम्र की अध्यक्ष किसे चुना गया है? दिव्या अभिषेक को चुना गया है 24 जुलाई 2023 को। इनके कार्यकाल की समयावधि क्या है? वर्ष 2023 से 2024। आईसीएआई का पूरा नाम क्या है? भारतीय लागत लेखाकार संस्थान। सर्वोच्च न्यायालय ने प्रवर्तन निदेशालय के निदेशक संजय कुमार मिश्रा का कार्यकाल कब तक के लिए बढ़ा दिया है? 15 सितंबर 2023। टाटा स्टील का मुख्य कार्यकारी अधिकारी और प्रबंध निदेशक पुनः किसे नियुक्त किया गया है? टीवी नरेंद्रन को। नरेंद्रन को, टीवी नरेंद्रन, 24 जुलाई 2023। किसने प्रतिष्ठित माइकल फ्रैंकलिन साहित्यिक पुरस्कार जीता? शंकरी चंद्रन ने जीता 25 जुलाई 2023 को। इन्होंने यह पुरस्कार अपनी किस कृति के लिए जीता? Chai time and chai time at cinnamon gardens उपन्यास के लिए। भारत की जी ट्वेंटी अध्यक्षता के तहत थिंक ट्वेंटी शिखर सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया? मैसूर, कर्नाटक में किया गया दो इकतीस जुलाई से 2 अगस्त 2023। जी ट्वेंटी एम्पावर शिखर सम्मेलन का आयोजन कहाँ किया गया? गांधीनगर, गुजरात में 1 से 2 अगस्त 2023। इस शिखर सम्मेलन का उद्घाटन किसके द्वारा किया गया? केंद्रीय मंत्री स्मृति जुबिन ईरानी द्वारा। नौवां C I I India L A C नौवां C I I India L L A C conclave का आयोजन कहाँ किया गया? नई दिल्ली में किया गया 3 से 4 अगस्त 2023। भारत में जल समस्याओं से संबंधित द वाटर चैलेंज किसके द्वारा शुरू किया गया? द सर्कल फाउंडर्स क्लब और इसराइल द्वारा अगस्त 2023 में शुरू किया गया। इसे किसे इंजीनियरिंग प्रोजेक्ट से इंडिया लिमिटेड का चेयरमैन और प्रबंध निदेशक नियुक्त किया गया? शिवेंद्र नाथ को। तटरक्षक बल का अतिरिक्त महानिदेशक किसे नियुक्त किया गया? एस परमेश को किया गया 8 अगस्त 2023। भारत की अध्यक्षता में तीसरी जी ट्वेंटी भ्रष्टाचार विरोधी कार्य समूह की बैठक कहाँ आयोजित की गई थी? कोलकाता में की गई 9 से 11 अगस्त 2023। इस बैठक की अध्यक्षता किसके द्वारा की गई? केंद्रीय मंत्री डॉक्टर जितेंद्र सिंह के द्वारा। अंतर्राष्ट्रीय मूल निवासी दिवस कब मनाया जाता है? 9 अगस्त को। संयुक्त राष्ट्र महासभा द्वारा यह दिवस मनाए जाने का निर्णय कब लिया गया था? 23 दिसंबर उन्नीस सौ चौरानवे को लिया गया था। भारत छोड़ो आंदोलन की इक्यासीवीं वर्षगांठ इक्यासी इक्यासीवीं वर्ग वर्षगांठ कब मनाई गई? 9 अगस्त 2023 को। किस मलयालम फिल्म निर्माता का तिरसठवीं तिरसठ वर्ष की अवस्था में निधन हो गया? सिद्दीकी इस्माइल का 8 अगस्त 2023। किस प्रसिद्ध लेखक और समता परिषद के उपाध्यक्ष का 70 वर्ष की अवस्था में निधन हो गया? हरि नारके, 9 अगस्त 2023। प्रतिवर्ष विश्व जैव ईंधन दिवस कब मनाया जाता है? 10 अगस्त को मनाया जाता है। वीवी गिरी की 127वीं जयंती कब मनाई गई? 10 अगस्त 2023 को। भारत के चौथे राष्ट्रपति के रूप में उनका कार्यकाल था उन्नीस सौ उनहत्तर से उन्नीस सौ चौहत्तर तक। तीसरे उपराष्ट्रपति के रूप में उनका कार्यकाल क्या था? उन्नीस सौ सड़सठ से उन्नीस सौ उनहत्तर। इन्हें भारत रत्न से कब सम्मानित किया गया? 1975 में। औषधि इलेक्ट्रॉनिक संसाधन संघ के चौथे राष्ट्रीय सम्मेलन का आयोजन कहाँ किया गया? नई दिल्ली में, 11 अगस्त 2023। विश्व अंगदान दिवस कब मनाया जाता है? 13 अगस्त को मनाया जाता है। वर्ष 2023 के लिए विश्व अंगदान दिवस का विषय क्या है या थीम क्या थी? Step up to volunteer, need more organ donors to fill the lacunae. हाल ही में संयुक्त राष्ट्र संघ का पहला विश्व स्टील पैन दिवस कब मनाया गया? 11 अगस्त 2023। अंतर्राष्ट्रीय युवा दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? ये मनाया जाता है 12 अगस्त को। वर्ष 2023 में इस इस दिवस की थीम क्या है? Green skills for youth towards a sustainable world. विश्व हाथी दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? 12 अगस्त को। वर्ष 2023 में इस दिवस की थीम क्या है? अवैध वन्यजीव व्यापार को समाप्त करना। विभाजन विभीषिका स्मृति दिवस कब मनाया जाता है? 14 अगस्त को। विश्व प्रख्यात लेखक और शिक्षाविद का तिरानवे वर्ष की आयु में निधन हो गया। कांडला कुंटा अलाह सिंगार चार्युलो सिंगार चार्युलू 13 अगस्त 2023। कांडला कुंटा अलाह किस भाषा के विद्वान थे? तेलुगु और संस्कृत के। पहले पारंपरिक चिकित्सा वैश्विक शिखर सम्मेलन का आयोजन कहाँ किया गया? गांधीनगर गुजरात में किया गया 17 से 18 अगस्त 2023 में। इसका आयोजन किसके द्वारा किया गया? विश्व स्वास्थ्य संगठन और आयुष मंत्रालय द्वारा संयुक्त रूप से। अंतर्राष्ट्रीय लेफ्ट हैंडर्स डे प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? 13 अगस्त। 2023 में इस दिवस की थीम क्या है? Left handers in sports. कितने लोगों को अग्निशमन सेवा पदक से सम्मानित किया गया? तिरपन लोगों को 15 अगस्त 2023 को। किस जगह यूथ 20 शिखर सम्मेलन का आयोजन किया जाएगा? वाराणसी में। इस आयो इसका आयोजन कब किया जाएगा? 17 से 20 अगस्त 2023 को। किस मंत्रालय द्वारा इसका आयोजन किया जाएगा? युवा कार्य और खेल मंत्रालय द्वारा। चौथी पर्यावरण और जलवायु स्थिरता कार्य समूह ECSWG और पर्यावरण और जलवायु मंत्रियों की बैठक कहाँ आयोजित की गई? चेन्नई तमिलनाडु में 26 से 28 जुलाई 2023। संसाधन दक्षता परिपत्र अर्थव्यवस्था उद्योग गठबंधन RECEIC का शुभारंभ किसने किया? केंद्रीय पर्यावरण वन और जलवायु परिवर्तन मंत्री भूपेंद्र यादव ने।
बाल संरक्षण, बाल सुरक्षा और बाल कल्याण पर चौथी क्षेत्रीय संगोष्ठी का आयोजन कहाँ किया गया? रांची, झारखंड में 31 जुलाई 2023। इस संगोष्ठी में किन राज्यों ने भाग लिया? पश्चिम बंगाल, बिहार, झारखंड, उड़ीसा ने। यह संगोष्ठी किसके द्वारा आयोजित की गई? महिला एवं बाल विकास मंत्रालय के द्वारा। अब चलिए आगे देखते हैं खेल परिदृश्य। खेल परिदृश्य इसमें देखते हैं क्रिकेट, क्रिकेट, टेनिस, शतरंज, एथलेटिक्स, एथलेटिक्स सहित विभिन्न खेल आयोजनों का विवरण। चलिए देखते हैं इसमें टेस्ट क्रिकेट में 600 विकेट लेने वाले दूसरे तेज गेंद गेंदबाज कौन बने? Stuart Broad, Stuart Broad, England. यह 19 जुलाई 2023। यह उपलब्ध हासिल करने वाले पहले गेंदबाज कौन है? जेम्स एंडरसन, ये इंग्लैंड के थे। नॉर्थ चैनल पार करने वाले विश्व के सबसे कम आयु के व्यक्ति कौन बने हैं? अंशुमन झिंगरन, 17 जुलाई 2023। इन्होंने यह उपलब्धि कितनी उम्र में प्राप्त की? 18 वर्ष 125 दिन। ये ब, ये वर्ष 1947 के पश्चात से नॉर्थ चैनल पार करने वाले किस क्रम के व्यक्ति हैं? 114वें। ये भारत के किस राज्य से संबंधित है? महाराष्ट्र की नवी मुंबई। फीफा द्वारा जारी नवीनतम पुरुष फुटबॉल रैंकिंग में भारतीय फुटबॉल टीम का कौन सा स्थान है? कौन सा स्थान है? निन्यानवेवां, निन्यानवे स्थान है, 20 जुलाई 2023। भारतीय महिला वॉलीबॉल टीम का नया कोच किसे नियुक्त किया गया है? किसे किया गया है? रविंद्रा वांस्टू को, जुलाई 2023। हॉकी एशियाई चैंपियनशिप ट्रॉफी के शुभंकर का अनावरण कहाँ किया गया? चेन्नई, तमिलनाडु में, 20 जुलाई 2023। इसका शुभंकर क्या है? क्या है इसका शुभंकर है बोमन। इस चैंपियनशिप का आयोजन कहाँ किया जाएगा? चेन्नई में, चेन्नई तमिलनाडु में किया जाएगा, 3 से 12 अगस्त 2023। अंतर्राष्ट्रीय टी ट्वेंटी क्रिकेट के एक मैच में सर्वाधिक विकेट, विकेट लेने का रिकॉर्ड किसने बनाया? शयाजरूल इंद्रस ने। इन्होंने एक पारी में कितने विकेट लिए? 7 विकेट। यह किस देश के खिलाड़ी हैं? मलेशिया के हैं ये। इन्होंने यह रिकॉर्ड किस देश के विरुद्ध बनाया था? चीन के विरुद्ध बनाया था। भारत के तिरासीवें ग्रैंड मास्टर कौन बने हैं? आदित्य एस सामंत। ये कहाँ के हैं? महाराष्ट्र के हैं, 26 जुलाई 2023। मैंग्रोव पारिस्थितिकी तंत्र के संरक्षण के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? 26 जुलाई को। किस देश की मेजबानी में टेम्पियर ओपन 2023 का आयोजन किया गया? फिनलैंड, 17 से 23 जुलाई 2023। किसने टेम्पियर ओपन 2023 में पुरुष एकल श्रेणी का खिताब जीता? सुमित नागल, भारत। किसने टेम्पियर ओपन 2023 में पुरुष युगल श्रेणी का खिताब जीता? पियोट्र माटुसेविस्की।
थोड़ा टफ है इनका नाम, मार्टुसजेवस्की और मार्टुसजेवस्की और सिजमन कीलन दोनों पोलैंड के हैं ये। हाल ही में खेल मंत्रालय ने किस खेल संघ को मान्यता प्रदान की? भारतीय हैंडबॉल संघ। 23 जुलाई 2023 को संपन्न हंगेरियन ग्रैंड प्रिक्स 2023 का खिताब खिताब किसने जीता? मैक्स वर्स्टापेन, रेड बुल। किसने टूर डी फ्रांस साइकिलिंग का 110वां संस्करण जीता? किसने जीता? जोनास विंगार्ड, डेनमार्क के हैं ये। 1 से 23 जुलाई 2023 में जीता। टूर डी फ्रांस का उपविजेता किसे चुना गया? तड़ेज पोगाकर को चुना चुना तड़ेज पोगाकर को चुना गया। ये स्लोवान स्लोवेनिया के हैं। 23 जुलाई 2023 को संपन्न एसीसी पुरुष इमर्जिंग टीम एशिया कप 2023 किसने जीता? पाकिस्तान ए। इसमें उपविजेता टीम कौन रही? Bharat A. Player of the series का खिताब किसने जीता? निशांत सिंधु ने जीता। ये भारत के हैं। सबसे अधिक रन इस टूर्नामेंट में किसने बनाया? अविष्का फर्नांडो ने बनाया। इस श्रीलंका की रहने, ये श्रीलंका की हैं अविष्का फर्नांडो, और इन्होंने कितने रन बनाए? 225 रन। सबसे अधिक विकेट किसने लिया? निशांत सिंधु, भारत, 11 विकेट। एसीसी का पूरा नाम क्या है? एशियाई क्रिकेट परिषद। किस खेल शासी निकाय ने अंपायर शिक्षा पाठ्यक्रम की घोषणा की है? अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद आईसीसी, 24 जुलाई 2023 को। अंपायर शिक्षा पाठ्यक्रम का क्या नाम है? ICC umpire foundation certificate. Junior एशियाई जूडो चैंपियनशिप 2023 का आयोजन कहाँ किया गया? मकाऊ, चीन में किया गया। इस चैंपियनशिप में किन भारतीय जूडो खिलाड़ियों ने स्वर्ण पदक जीता? किसने जीता? अस्मिता डे, उन्नति शर्मा और अरुण कुमार ने। निशानेबाजी विश्व जूनियर चैंपियनशिप 2023 कहाँ संपन्न हुई? चांगवान, दक्षिण कोरिया में, 14 से 25 जुलाई 2023। इस प्रतियोगिता में भारत ने कुल कितने पदक जीते? 17 पदक जीते। इसमें कुल कितने स्वर्ण पदक हैं? 6 स्वर्ण पदक हैं। पदक तालिका में भारत किस स्थान पर रहा? दूसरे स्थान पर। प्रथम स्थान पर कौन सा देश रहा? चीन। इस प्रतियोगिता में चीन ने कुल कितने पदक जीते? 28 पदक। वी गेजा हेटेनई हेटेनई मेमोरियल सुपर जीएम शतरंज टूर्नामेंट 2023 किसने जीता?
ग्रैंड मास्टर प्रज्ञानंदन प्रज्ञानानंद ने। ग्रैंड मास्टर प्रज्ञानानंद ने जीता। वी गेजा हेटेनई memorial super C sorry GM शतरंज टूर्नामेंट 2023 कहाँ आयोजित किया गया? हंगरी में किया गया 11 से 19 जुलाई 2023। एशियाई सर्फिंग चैंपियनशिप का आयोजन कहाँ किया गया? थुलुसधु द्वीप, मालदीव में। भारत ने इस चैंपियनशिप का कौन सा पदक जीता? कांस्य पदक। यहाँ कांस्य पदक हो गया है, यहाँ कांस्य पदक नहीं है, पदक है ये। अखिल भारतीय फुटबॉल महासंघ द्वारा player of the year award 2022-23 की घोषणा कब की गई? 4 जुलाई 2023। AIFF द्वारा वर्ष के सर्वश्रेष्ठ पुरुष खिलाड़ी का पुरस्कार किसे दिया गया? ललियान जुआला छांगते। AIFF वर्ष की सर्वश्रेष्ठ महिला खिलाड़ी कौन बनी? मनीषा कल्याण। AIFF वर्ष का उभरता पुरुष खिलाड़ी किसे घोषित किया गया? आकाश मिश्रा को। AIFF वर्ष की उभरती महिला खिलाड़ी कौन बनी? सिलजी साजी। AIFF वर्ष का सर्वश्रेष्ठ पुरुष कोच का पुरस्कार किसे मिला? क्लिफोर्ड मिरांडा को। AIFF वर्ष की सर्वश्रेष्ठ महिला कोच का पुरस्कार किसने जीता? प्रिया परथी वलप्पिल ने। हंगेरियन ग्रैंड प्रिक्स का खिताब किसने जीता? मैक्स वर्सट वर्स मैक्स वर, मैक्स वर्सटापेन वर्सटापेन रेड बुल ने 23 जुलाई 2023 को। ISSF शॉटगन विश्व का लोनाटो 2023 में भारत के लिए एकमात्र पदक किस निशानेबाज ने जीता? पृथ्वीराज टोंडमैन कांस्य 16 जुलाई 2023 को। आईसीसी विश्व कप 2023 का ब्रांड एम्बेसडर किसे नियुक्त किया गया है? शाहरुख खान को नियुक्त किया गया 19 जुलाई 2023। 500 अंतर्राष्ट्रीय मैच खेलने वाले दुनिया के 10 में एक भारत के चौथे क्रिकेटर कौन बने हैं? दसवें एवं भारत के चौथे क्रिकेटर कौन बने हैं? विराट कोहली बने हैं 20 जुलाई 2023। स्वीडिश ओपन 2023 टेनिस टूर्नामेंट का खिताब किसने जीता है? आंद्रे रूबलेव रूस, ये रूस के हैं, 17 से 23 जुलाई 2023। आंद्रे रूबलेव ने किसे पराजित कर यह खिताब जीता? Casper Ruud.
कैस्पर रूड को इन्होंने पराजित किया। कैस्पर रूड कहाँ के हैं? नॉर्वे के। एटीपी टाम्परे ओपन 2023 टेनिस टूर्नामेंट का एकल खिताब किसने जीता? सुमित नागल ने जीता। ये भारत के हैं। 17 से 23 जुलाई 2023। सुमित नागल ने किसे पराजित किया था? डेलिवोर स्वाचिना। ये कहाँ के हैं? चेक गणराज्य के हैं। विश्व तीरं-, तीरंदाजी पैरा चैंपियनशिप 2023 में भारत के लिए स्वर्ण पदक किसने जीता? राकेश और सरिता ने जीता। कंपाउंड मिश्रित टीम 17 से 23 जुलाई 2023। लाहिरू थिरिमाने ने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास लेने की घोषणा की है। वे किस देश से संबंधित है? श्रीलंका से संबंधित है वो। उनके द्वारा अपने करियर में कुल कितने मैच खेले गए? चवालीस टेस्ट, चवालीस टेस्ट मैच खेले गए, एक सौ सत्ताईस एक दिवसीय, छब्बीस टी ट्वेंटी मैच खेले गए। ब्रायन टेवर का निधन हो गया। वे किस खेल से संबंधित थे? क्रिकेट से, क्रिकेट विकेट कीपर। 21 जुलाई 2023। ब्रायन टेवर का संबंध किस देश से था? किस देश से था उनका संबंध? वो ऑस्ट्रेलिया के थे। विश्व पैरा पावर लिफ्टिंग चैंपियनशिप 2023 में किस भारतीय खिलाड़ी ने स्वर्ण, स्वर्ण पदक जीता? किसने जीता? हनी डबास ने। 22 से 30 अगस्त 2023। हनी डबास ने यह पदक कितने किलोग्राम भार वर्ग में जीता? बासठ, बहत्तर किलोग्राम जूनियर पुरुष वर्ग, ये 72। इस चैंपियनशिप में किससे जून, किस जूनियर भारतीय खिलाड़ी ने रजत पदक जीता? राहुल जोगराजिया ने। ओलंपिक स्वर्ण पदक विजेता जॉन डेविड का निधन हो गया। उनका संबंध खेल की किस विधा से था? तैराकी से था। 17 अगस्त 2023। इनका संबंध किस देश से था? कहाँ के थे? ऑस्ट्रेलिया के। किस भारतीय धाविका को डोपिंग के चलते 4 साल के लिए बैन किया गया? दुती चंद को। 17 अगस्त 2023। लीग्स कप 2023 का खिताब किस फुटबॉल क्लब ने जीता? इंटर मियामी सीएफ। 21 जुलाई 19 अगस्त 2023। क्लब इंटर मियामी ने किस क्लब को पराजित कर यह प्रतियोगिता जीती? नेशविले एससी। उत्तर प्रदेश में ipl की तर्ज पर UP T twenty cricket league match का ब्रांड एम्बेसडर किसे नियुक्त किया गया? सुरेश रैना को। फीफा महिला विश्व कप 2023 का आयोजन कहाँ किया गया? ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड में किया गया, 20 जुलाई से 20 अगस्त 2023। इस विश्व कप में कुल कितनी टीमों ने भाग लिया? 32 टीमों ने। इस विश्व कप की विजेता टीम कौन रही? स्पेन महिला। स्पेन ने किसे पराजित कर यह विश्व कप जीता? इंग्लैंड महिला को। इस विश्व कप में कांस्य पदक किस देश ने जीता? स्वीडन महिला ने।
स्पेन महिला का यह विश्व कप का कौन सा खिताब रहा? प्रथम। इस विश्व कप का फाइनल मैच कहाँ खेला गया? सिडनी, ऑस्ट्रेलिया में, 20 अगस्त 2023। इस विश्व कप में गोल्डन बूट का पुरस्कार किसे प्राप्त हुआ? Hinata Miyazawa, Japan. Golden glove का पुरस्कार किसे प्राप्त हुआ? मैरी अर्प्स, इंग्लैंड को। मैरी अर्प्स, इंग्लैंड को। सर्वश्रेष्ठ यंगेस्ट प्लेयर का पुरस्कार किसे प्राप्त हुआ? सलमा पारलुएलो, स्पेन। वर्तमान में स्पेन महिला फुटबॉल के किन किन श्रेणियों का विश्व विजेता है? अंडर सत्रह, अंडर सेवनटीन, अंडर ट्वेंटी एवं सीनियर। अगला महिला फुटबॉल विश्व कप आयोजित किया जाएगा वर्ष 2027 में। किस भारतीय ने अंडर सेवनटीन जून अंडर सेवेंटी अंडर सेवनटीन एशियाई जूनियर स्क्वैश स्क्वैश चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक जीता? अनाहत सिंह ने, 16 से 20 अगस्त 2023। अनाहत सिंह ने किसे पराजित कर यह पदक जीता? Anna Kwong, Hong Kong. Under twenty कुश्ती विश्व चैंपियन चैंपियनशिप का आयोजन कहाँ किया गया? अम्मान, जॉर्डन में, 14 से 20 अगस्त 2023। इस चैंपियनशिप में भारतीय पहलवानों ने कुल कितने पदक जीते? चौदह पदक जीते, चार स्वर्ण पदक, तीन रजत पदक और सात कांस्य पदक। पुरुष फ्री स्टाइल इकसठ किलोग्राम स्पर्धा में स्वर्ण पदक किस खिलाड़ी ने जीता? मोहित कुमार ने जीता, ये भारत के हैं। किस महिला पहलवान ने लगातार दूसरे वर्ष तिरपन किलोग्राम स्पर्धा में स्वर्ण पदक हासिल किया? अंतिम पंघल, ये भी भारत की हैं। महिलाओं की बासठ किलोग्राम स्पर्धा का स्वर्ण पदक किसने जीता? सविता ने जीता, ये भी भारत की हैं। महिलाओं की छिहत्तर किलोग्राम स्पर्धा का स्वर्ण पदक किसने हासिल किया? प्रिया मलिक ने, भारत। कैबिनेट ने किन दो देशों के बीच खेल के क्षेत्र में सहयोग पर समझौता ज्ञापन को मंजूरी दी? भारत और ऑस्ट्रेलिया, 16 अगस्त 2023। मोहम्मद हबीब भारत का निधन हो गया, वे किस खेल से संबंधित थे? फुटबॉल से थे। जुलाई 2023 के लिए ICC men's player of the month किसे नामित किया गया? Chris Woakes, England. Chris Woakes, England, 15 अगस्त 2023। जुलाई 2023 के लिए ICC women's player of the month किसे नामित किया गया? एशले गार्डनर को, और ये ऑस्ट्रेलिया के हैं। भारत के पहले नाइट स्ट्रीट रेसिंग सर्किट का अनावरण कहाँ किया गया? तमिलनाडु में किया गया, 16 अगस्त 2023। इसका अनावरण किसने किया? तमिलनाडु सरकार और रेसिंग प्रमोशंस प्राइवेट लिमिटेड। यह ट्रैक कितने किलोमीटर लंबा है? 3.5 किलोमीटर।
फिडे शतरंज विश्व कप 2023 का आयोजन कहाँ किया गया? बाकू, अजरबैजान में, उनतीस जुलाई दो हज़ार उनतीस जुलाई से 24 अगस्त 2023। ओपन वर्ग पुरुष में कौन चैंपियन बना? Magnus Car Carlsen, Norway. Magnus Carlsen का यह कौन सा विश्व कप खिताब है? कौन सा है? ये पहला है। उपविजेता कौन बना? आर प्रज्ञानानंद, भारत। ओपन वर्ग में कांस्य पदक किसने जीता? Fabiano Caruana, America. महिला वर्ग में कौन सी खिलाड़ी विश्व विजेता बनी? एलेक्जेंड्रा गायार्चिना गायार्चिना गायार्चिकिना एलेक्जेंड्रा गायार्चिकिना, रूस। उपविजेता कौन बनी? नर्ग्युल सालिमोवा, बुल्गारिया। महिला वर्ग में कांस्य पदक किसने जीता? Anna Muzychuk, Ukraine. Cincinnati Masters Western and Southern Open 2023 एक टेनिस टूर्नामेंट का आयोजन कहाँ किया गया? सिनसिनाटी, अमेरिका, 13 से 20 अगस्त 2023। पुरुष एकल खिताब किसने जीता? नोवाक जोकोविच ने, ये सर्बिया के रहने वाले हैं। किसे उपविजेता के तौर पर संतोष करना पड़ा? कार्लोस अल्कराज ने, ये स्पेन के हैं। महिला एकल स्पर्धा का खिताब किसने अपने नाम किया? कोको गॉफ ने, ये अमेरिका की हैं। कौन सी खिलाड़ी उपविजेता बनी? कैरोलिना मको मकोवा, चेक गणराज्य। भारतीय क्रिकेट टीम के आयरलैंड दौरे में किस श्रृंखला का आयोजन किया गया? एक टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय श्रृंखला, तीन मैच, 18 से 23 अगस्त 2023। इस द्विपक्षीय टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय श्रृंखला को किस टीम ने अपने नाम किया? भारत ने किया, दो माइनस जीरो। इस श्रृंखला के लिए सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी का पुरस्कार किसे मिला? जसप्रीत बुमराह, श्रृंखला में भारतीय कप्तान। इस श्रृंखला में सर्वाधिक रन किस खिलाड़ी ने बनाए? ऋतुराज गायकवाड़ ने, ये भारत के हैं, 77 रन बनाए। भारतीय टीम के वेस्ट इंडीज और संयुक्त राज्य अमेरिका दौरा 2023 में किन श्रृंखलाओं का आयोजन किया गया? टेस्ट श्रृंखला दो मैच, एक दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय श्रृंखला तीन मैच और टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय श्रृंखला पांच मैच, 12 जुलाई से 13 अगस्त 2023। इन श्रृंखलाओं में किन टीमों ने भाग लिया? भारत और वेस्ट इंडीज। टेस्ट श्रृंखलाओं को किस टीम ने अपने नाम किया? भारत, एक माइनस जीरो। इस श्रृंखला में सर्वाधिक रन किस खिलाड़ी ने बनाए? यशस्वी जायसवाल ने, ये भारत के हैं। कितने रन बनाए? दो सौ छियासठ रन बनाए। सर्वाधिक विकेट किस खिलाड़ी ने चटकाए? आर अश्विन ने, ये भारत के हैं। और कितने रन कितने विकेट चटकाए? पंद्रह विकेट। एक दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय श्रृंखला को किस टीम ने जीता? भारत ने जीता, दो माइनस एक। इस श्रृंखला का सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी किसे घोषित किया गया? ईशान किशन को, ये कहाँ के? भारत के हैं। भारत वेस्ट इंडीज के विरुद्ध लगातार कितनी एक दिवसीय श्रृंखलाएं जीतने में सफल हुआ? तेरह।
अंतिम बार किस वर्ष भारत ने वेस्ट इंडीज के विरुद्ध एक दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय श्रृंखला गंवाई थी? वर्ष 2006 में। टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय श्रृंखला को किसने जीता? वेस्ट इंडीज ने जीता तीन माइनस दो। इस श्रृंखला का सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी किसे घोषित किया गया? निकोलस पूरन को। ये वेस्ट इंडीज के हैं। उनहत्तरवीं नेहरू ट्रॉफी बोट रेस 2023 का आयोजन किस झील में किया गया? पुन्नमदा झील, अल्लापुझा, केरल, 12 अगस्त 2023। इस वर्ष का शुभंकर क्या है? नौकायन करता एक नन्हा हाथी। कौन सी स्नैक बोर्ड इस वर्ष विजेता बनी? बीयापुरम नाव। W S L Tamil Nadu international surf open 2023 का आयोजन कहाँ किया गया? महाबलीपुरम, तमिलनाडु, 14 से 20 अगस्त 2023। इस टूर्नामेंट का शासकीय निकाय कौन है? World surf league. पुरुष वर्ग का खिताब किसने जीता? तेंसी इवामी, जापान। पुरुष वर्ग में उपविजेता कौन बना? कियान मार्टिन, स्वीडन। महिला सर्फिंग का खिताब किसने जीता? शारा वकिता, जापान। उपविजेता कौन बनी? शिनो मत्सुदा, जापान। पुरुष हॉकी एशियाई चैंपियन ट्रॉफी 2023 का आयोजन कहाँ हुआ? चेन्नई में हुआ, 3 से 12 अगस्त 2023। इसका खिताब किसने जीता? भारत ने। कौन सी टीम उपविजेता बनी? मलेशिया। एशियाई चैंपियंस चैंपियंस ट्रॉफी 2023 में कुल कितनी टीमों ने भाग लिया? छह ने। हीरो ऑफ द टूर्नामेंट पुरस्कार किसे प्रदान किया गया? मनदीप सिंह को, ये भारत से हैं। तीसरे खेलो इंडिया जूनियर महिला हॉकी लीग का पहला चरण कहाँ आयोजित किया जा रहा है? मेजर ध्यानचंद स्टेडियम, नई दिल्ली में, 13 से 22 अगस्त 2023। यह प्रतियोगिता कितने चरणों में आयोजित की जाएगी? दो चरणों में। वर्ल्ड प्रोफेशनल रेसलिंग हब ने अपने नए कुश्ती उद्यम के लिए अपना ब्रांड एम्बेसडर किसे नियुक्त किया? किसे किया? संग्राम सिंह को। अंतर्राष्ट्रीय शतरंज फेडरेशन एफ I D E की वैश्विक विश्व रैंकिंग में अब तक श्रेष्ठ रेटिंग पॉइंट वाले पॉइंट पाने वाले पहले भारतीय कौन बने? डी गुकेश, 4 अगस्त 2023। अब तक विश्व शतरंज रेटिंग में शीर्ष 10 में जगह बनाने में कितने भारतीय खिलाड़ी सफल हुए हैं? दो, विश्वनाथन आनंद एवं डी गुकेश। डी गुकेश की एफ I D E ranking कितनी है? नौवीं। पूर्वोत्तर राज्य का देश का पहला राष्ट्रीय खेल विश्वविद्यालय कहाँ स्थापित किया जाएगा? मणिपुर में किया जाएगा, 3 अगस्त 2023 को।
इसी क्रम में पूर्वोत्तर में सरकार द्वारा कितने खेलो इंडिया केंद्र खोले जाने की योजना है? 227 केंद्र। सरकार द्वारा संपूर्ण देश में कितने खेलो इंडिया केंद्र खोलने की योजना है? 1000 केंद्र। विश्व तीरंदाजी चैंपियनशिप 2023 का आयोजन कहाँ किया गया? बर्लिन, जर्मनी में किया गया, एक इकतीस जुलाई से 6 अगस्त 2023। इस चैंपियनशिप में पदक तालिका में शीर्ष स्थान किसे प्राप्त हुआ है? भारत को प्राप्त हुआ है, चार पदक, तीन स्वर्ण और एक कांस्य पदक। पुरुषों की व्यक्तिगत कंपाउंड स्पर्धा में किसने स्वर्ण पदक जीता? ओजस प्रवीण देवताले ने। महिलाओं की व्यक्तिगत कंपाउंड में किसने स्वर्ण पदक जीता? अदिति गोपीचंद स्वामी ने, ये भी भारत से हैं। महिलाओं की कंपाउंड टीम का स्वर्ण पदक जीतने वाली भारतीय टीम में कौन कौन शामिल थे? ज्योति सुरेखा वेन्नम, परनीत कौर, अदिति गोपीचंद स्वामी। भारत के लिए एकमात्र कांस्य पदक किस खिलाड़ी ने जीता? ज्योति सुरेखा वेन्नम ने, कंपाउंड महिला। टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में सबसे तेज 50 विकेट लेने वाले भारतीय गेंदबाज कौन बने हैं? कुलदीप यादव बने हैं, 8 अगस्त 2023। टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में 100 छक्के पूरा करने वाले संयुक्त रूप से दूसरे सबसे तेज बल्लेबाज कौन बने? सूर्य कुमार यादव, भारत, 8 अगस्त 2023। 100 छक्के लगाने वाले सबसे 100 छक्के लगाने वाले पहले सबसे तेज क्रिकेटर कौन है? एविन लुइस, ये वेस्ट इंडीज के हैं। जमीनी स्तर पर खेल प्रतिभाओं की पहचान करने और उन्हें निखारने के लिए किस राज्य ने खेल महारन का आयोजन करने का निर्णय लिया है? असम ने, 9 अगस्त 2023। खेल महारन कब आयोजित किया जाएगा? 1 नवंबर 2023 से 10 जनवरी 2024। हॉकी टूर्नामेंट टोर्नेओ डेल सेंटनारियो 2023 का आयोजन कहाँ किया गया? टेरेसा, बार्सिलोना, स्पेन में, 25 से 30 जुलाई 2023। इसका आयोजन किस अवसर पर किया गया? स्पेनिश हॉकी संघ की सौवीं वर्षगांठ के अवसर पर। महिलाओं का खिताब किस टीम ने जीता? भारतीय महिला हॉकी टीम स्पेन को हराकर। भारतीय पुरुष हॉकी टीम को कौन सा पदक प्राप्त हुआ? कांस्य पदक प्राप्त हुआ नीदरलैंड्स को हराकर। भारतीय महिला टीम का नेतृत्व किसके द्वारा किया गया? सविता पुनिया के द्वारा, ये गोलकीपर हैं। भारत में पहली आईएयू 50 किलोमीटर विश्व चैंपियनशिप का आयोजन कहाँ किया जाएगा? हैदराबाद, तेलंगाना में, 5 नवंबर 2023। आईएयू का विस्तृत रूप क्या है? अंतर्राष्ट्रीय एथलेटिक यूनियन। भारत ने किस देश को पराजित क्रिकेट के तीन मैचों की एक दिवसीय श्रृंखला जीती? वेस्ट इंडीज को पराजित कर।
27 जुलाई से 1 अगस्त 2023। भारत ने यह श्रृंखला किस अंतराल से जीती? दो माइनस एक के अंतराल से। इस श्रृंखला में मैन ऑफ द सीरीज पुरस्कार किसे प्राप्त हुआ? ईशान किशन को। श्रृंखला में सर्वाधिक विकेट किसने प्राप्त किया? शार्दुल ठाकुर ने किए 8 विकेट। श्रृंखला में सर्वाधिक रन किसने बनाया? ईशान किशन ने एक सौ चौरासी। किस देश के तेज गेंदबाज स्टुअर्ट ब्रॉड ने संन्यास की घोषणा की? इंग्लैंड के। किस जगह डब्ल्यू टी ए पोलैंड ओपन 2023 आयोजित किया गया? वार्सा में, 24 से 30 जुलाई 2023। इसका कौन सा संस्करण था? यह इसका कौन सा संस्करण था? तीसरा। किसने महिला एकल श्रेणी में यह खिताब जीता? ईगा स्विटेक, ये पोलैंड की हैं। ईगा स्विटेक ये पोलैंड की हैं। ईगा स्विटेक ने किसे पराजित कर यह खिताब जीता? Laura Siegemund, Germany. Subroto Mukherjee खेल शिक्षा सोसाइटी ने फुटबॉल को बढ़ावा देने के लिए किस परिसंघ के साथ समझौता किया है? भारतीय फुटबॉल परिसंघ। किस राज्य ने जल पर्यटन और साहसिक खेल नीति 2023 को मंजूरी प्रदान की है? उत्तर प्रदेश ने, 1 अगस्त 2023। 132 में डूरंड कप का उद्घाटन कहाँ किया गया? कोकराझार, असम में किया गया, 5 अगस्त 2023 को। इसका उद्घाटन किसके द्वारा किया गया? रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह के द्वारा। आईटीएफ महिला विश्व टेनिस टूर के तहत डब्ल्यू साठ बार्सिलोना टूर्नामेंट का आयोजन कहाँ किया गया? बार्सिलोना, स्पेन में, 31 जुलाई से 6 अगस्त 2023। इस स्पर्धा में महिला युगल का खिताब किसने जीता? प्रार्थना थोम्बारे भारत एवं अनास्तासिया तीखोनोवा रूस। आईटीएफ महिला विश्व टेनिस टूर के तहत डब्ल्यू पच्चीस फॉक्स हिल, फॉक्स हिल टूर्नामेंट का आयोजन कहाँ किया गया? ग्रेट ब्रिटेन में, 31 जुलाई से 6 अगस्त 2023। इसमें महिला युगल स्पर्धा का खिताब किन खिलाड़ियों ने जीता? ऋतुजा भोसले भारत और डेस्टिनी आयवा ऑस्ट्रेलिया। इकतीसवां वर्ल्ड यूनिवर्सिटी गेम कहाँ संपन्न हुए? चेंगदू चीन में, 28 जुलाई से 8 अगस्त 2023। इस स्पर्धा में कुल कितने खेल शामिल थे? 18। इस स्पर्धा में पदक तालिका में शीर्ष देश कौन रहा? चीन। चीन ने कुल कितने पदक जीते? 178 पदक जीते, ये याद रखना। चीन ने 178 पदक जीते। स्वर्ण पदक कितने थे उसमें? 103 स्वर्ण पदक थे, 40 रजत पदक थे और 35 कांस्य पदक थे। पदक तालिका में दूसरे एवं तीसरे स्थान पर कौन सी टीमें रहीं? जापान 93 पदक, दक्षिण कोरिया 98 पदक।
भारत इस स्पर्धा की पदक तालिका में किस स्थान पर रहा? सातवें स्थान पर। भारत ने कुल कितने पदक जीते? 26 पदक जीते, 11 स्वर्ण पदक, 5 रजत और 10 कांस्य। विश्व तीरंदाजी चैंपियनशिप 2023 का आयोजन कहाँ कहाँ हुआ? बर्लिन जर्मनी में हुआ, 31 जुलाई से 6 अगस्त 2023। इस प्रतिस्पर्धा की पदक तालिका में शीर्ष पर कौन सा देश रहा? भारत। भारत ने इस स्पर्धा में कुल कितने पदक जीते? 4। इस, इस प्रतिस्पर्धा में दूसरे स्थान पर कौन सी टीम रही? दक्षिण कोरिया। पहले पे कौन थी? भारत। फर्स्ट पे कौन है? भारत। और सेकंड कौन है? दक्षिण कोरिया। इस प्रतिस्पर्धा में महिला कंपाउंड टीम का स्वर्ण पदक किसने जीता? परनीत कौर ने। परनीत कौर, अदिति गोपीचंद स्वामी और ज्योति सुरेखा बेनम, भारत ने। महिला कंपाउंड स्पर्धा में स्वर्ण पदक किसने जीता? अदिति गोपीचंद स्वामी ने जीता। इस प्रतिस्पर्धा में पुरुष कंपाउंड स्पर्धा में स्वर्ण पदक किसने जीता? ओजस प्रवीण देवताले, भारत। भारतीय खेल प्राधिकरण ने चीयर फॉर इंडिया अभियान के तहत किस लघु फिल्म श्रृंखला की शुरुआत की? हल्ला बोल, 5 अगस्त 2023। टी ट्वेंटी क्रिकेट में अर्धशतक लगाने वाले दूसरे सबसे युवा भारतीय कौन बने हैं? तिलक शर्मा, 6 अगस्त 2023। पहले युवा भारतीय कौन थे? रोहित शर्मा। शेफील्ड इंग्लैंड में आयोजित W A B W F para badminton अंतर्राष्ट्रीय 2023 में भारत ने कितने पदक जीते? 18 पदक जीते, 3 स्वर्ण पदक, 5 रजत और 10 कांस्य। पुरुष एकल एस एच छह स्पर्धा में स्वर्ण पदक किसने जीता? कृष्णा नागर ने जीता, भारत। पुरुष युगल S L three minus S L four स्पर्धा में स्वर्ण पदक किन खिलाड़ियों ने जीता? प्रमोद भगत और सुकांत कदम, दोनों भारत के हैं। महिला युगल S L three S U five स्पर्धा में पदक, स्वर्ण पदक किन खिलाड़ियों ने हासिल किया? मानसी जोशी और तुलसी मती, दोनों भारत की हैं ये। किस देश के क्रिकेट खिलाड़ी हेल, एलेक्स हेल्स ने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास की घोषणा की? इंग्लैंड के खिलाड़ी ने। बैडमिंटन के लिए बैडमिंटन के लिए राष्ट्रीय उत्कृष्टता केंद्र कहाँ स्थापित किया जा रहा है? गुवाहाटी, असम में। किस देश के फुटबॉल खिलाड़ी डिएगो गोडिन ने संन्यास की घोषणा की है? उरुग्वे की, 31 जुलाई 2023। अब देखिए इसका जीएस पॉइंटर का सेकंड पार्ट भी देख लेते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। शिव को समर्पित कंदारिया महादेव मंदिर, जिसका निर्माण 999 ईस्वी में चंदेल वंश के शासकों द्वारा किया गया था, वह वास्तुकला की नागर शैली का उदाहरण है। कौन सी शैली का है? नागर शैली का। आजादी के अमृत महोत्सव के अवसर पर भारत सरकार के कार्मिक और प्रशिक्षण विभाग ने जनवरी 2023 में नारी समागम और स्पर्धा नामक एक महिला खेल प्रतियोगिता का आयोजन किया। लॉर्ड हेस्टिंग्स के नेतृत्व में सर्वोच्चता सर्वोच्चता की एक नई नीति शुरू की गई थी। इस नीति में कंपनी ईस्ट इंडिया कंपनी ने दावा किया कि उसकी सत्ता सर्वोपरि है, सर्वोच्च है, इसलिए उसकी शक्ति भारतीय राज्यों की तुलना में अधिक है। मृणालिनी साराभाई अहमदाबाद शहर में नृत्य, नाटक, संगीत और कठपुतली में छात्रों को प्रशिक्षित करने पर ध्यान केंद्रित करने वाली संस्था Darpan academy of performing arts की संस्थापक और निदेशक थीं। बिच्छू बिच्छू कीट वर्ग से संबंधित नहीं है, जबकि विकल्पगत तिलचट्टा, मच्छर मच्छर और सिल्वर फिश तीनों कीट वर्ग से हैं। अनाहत सिंह दिसंबर 2021 में US junior squash squash open जीतने वाली पहली भारतीय महिला हैं। भारतीय संविधान में 11 मौलिक कर्तव्य हैं। जुलाई 2021 में केंद्रीय कानून एंजाइम प्रोटीन का डीएनए प्रतिकृति में उनकी भूमिका से मिलान निम्नलिखित प्रकार से है। हेलिकेज डीएनए की डबल हेलिक्स को खोलता है। आरएनए प्राइमेज आरएनए प्राइमर संश्लेषण, डीएनए पॉलीमरेज, न्यूक्लियोडाइ न्यूक्लियोटाइड पॉलीमराइजेशन, डीएनए लिगेज नए डीएनए खंड के तीन सिरे को पिछले वाले के पांच सिरे से जोड़ता है। मौर्य शासक अशोक ने कलिंग पर विजय प्राप्त की थी। भारत में जायद के मौसम में खीरे की फसल उगाई जाती है। जलियांवाला बाग हत्याकांड 13 अप्रैल 1919 अमृतसर में हुआ था। 30 जनवरी 2023 को भारत की अध्यक्षता में हो रही 30 जनवरी 2023 को भारत की अध्यक्षता में हो रही जी ट्वेंटी के पहले अंतर्राष्ट्रीय वित्तीय संरचना कार्य समूह की दो दिवसीय बैठक का उद्घाटन केंद्रीय कृषि एवं किसान कल्याण मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर और खाद्य प्रसंस्करण उद्योग मंत्री पशुपत कुमार पशुपति कुमार पारस ने चंडीगढ़ में किया। प्रथम आधुनिक ओलंपिक खेल वर्ष अठारह सौ छियानवे में आयोजित किए गए थे। 2022 में फीफा यू सेवनटीन महिला विश्व कप 11 से 30 अक्टूबर के दौरान आयोजित किया गया था। संसदीय समितियों में एक मंत्री लोक लेखा समिति का सदस्य नहीं हो सकता। दिसंबर 2021 में किदाम्बी श्रीकांत बीडब्ल्यूएफ विश्व चैंपियनशिप के फाइनल में खेलने वाले पहले भारतीय पुरुष शटलर बने। आरबीआई अंतिम ऋणदाता के रूप में भी जाना जाता है। चंद्रगुप्त मौर्य ने विष्णुगुप्त की सहायता से मगध के नंद वंश को उखाड़ फेंका। पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित दर्शन झावेरी भारत की एक मणिपुर नृत्यांगना है। प्रधानमंत्री जनधन योजना पीएमजेडीवाई राष्ट्रीय वित्तीय समावेशन मिशन ने 2022 में कार्यान्वयन के आठ वर्ष पूरे किए। यकृत उदर के ऊपरी भाग में बाईं ओर स्थित होता है। राज्य और उनसे संबंधित लिंगानुपात इस प्रकार से हैं। केरल एक हजार चौरासी, पुडुचेरी एक हजार सैंतीस, दिल्ली आठ सौ अड़सठ, हरियाणा आठ सौ उन्यासी। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने भारत के लिए पूर्ण स्वराज्य या पूर्ण स्वतंत्रता की मांग को वर्ष उन्नीस सौ उनतीस में लाहौर अधिवेशन में औपचारिक रूप दिया। प्रसिद्ध अरबी विद्वान अलबरूनी ग्यारहवीं शताब्दी ईस्वी एडी में महमूद गजनवी के साथ भारत आया था। ओलिक अम्ल जैतून के तेल का पचपन माइनस अस्सी प्रतिशत हिस्सा बनाता है, जो इसे खाना बनाने के अधिकांश तरीकों के लिए एक अच्छा विकल्प बनाता है। डॉपलर वेदर रडार वह उपकरण है जो वर्षा का पता लगाने, उसकी गति और तीव्रता का निर्धारण करने और वर्षा, बर्फ या ओला जैसे वर्षा प्रकारों की पहचान करने के लिए विद्युत चुंबकीय ऊर्जा के स्पंदनों को वायुमंडल में भेजता है। भारत के लिए आर्थिक विकास की योजना को बम्बई योजना के रूप में भी जाना जाता है। इस्लामिक कैलेंडर के नौवें महीने में रमजान मनाया जाता है, जो कि एक पवित्र महीना है, जब दुनिया भर के मुसलमान रोजा रखते हैं और दान पुण्य, जिसे जकात के रूप में जाना जाता है, करने पर अपना ध्यान देते हैं। समूह सोलह के तत्वों को कैलकोजन कहा जाता है। लोचन कवि की प्रसिद्धि पंद्रहवीं शताब्दी में लिखे गए ग्रंथ राजतरंगिणी के लेखक के रूप में है। राधेश्याम बारले को गुरु घासीदास की जयंती पर संतनामी समुदाय के आदिवासियों के पंथी नृत्य को बढ़ावा देने के लिए 2020-21 में पद्मश्री मिला था। यह नृत्य शैली छत्तीसगढ़ राज्य से संबंधित है। वर्ष उन्नीस सौ उनतालीस में कांग्रेस अध्यक्ष पद से इस्तीफा देने के बाद सुभाष चंद्र बोस ने अखिल भारतीय फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना की थी। साफ्टा एक व्यापार समझौता है जिसका उद्देश्य व्यापार के लिए क्षेत्र की क्षमता को अधिकतम करने और अपने लोगों के विकास को प्राप्त करने के लिए अंतः सार्क आर्थिक सहयोग को मजबूत करना है।
नर्मदा नदी अमरकंटक पर्वतमाला से निकलती है। भारतीय संविधान का अनुच्छेद इक्यावन सब क्लॉज ए हमारी साम, सामाजिक संस्कृति की समृद्ध विरासत को महत्व देने और परिरक्षित करने को प्रतिष्ठापित करता है। एग्नेस पॉकेल्स के शोध ने पृष्ठ तनाव के रूप में जानी जाने वाली वर्तमान अवधारणा की नींव रखी, जो तरल और ठोस सतहों तथा अंत अंतराफलकों के गुणों का वर्णन करती है। वर्ष 2022 के लिए चिरंजीवी ने भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव आईएफएफआई द्वारा प्रदान किए जाने वाला भारतीय फिल्म पर्सनैलिटी पुरस्कार जीता है। 25 जनवरी 2023 को देश भर में तेरहवां राष्ट्रीय मतदाता दिवस मनाया गया, जिसमें भारत की राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने नई दिल्ली में आयोजित राष्ट्रीय स्तर के कार्यक्रम की शोभा बढ़ाई। नदियां और उनके उद्गम स्थल का सही सुमेलन इस प्रकार से है। सतलुज नदी राकसताल, गंगा नदी गंगोत्री हिमनद, महानदी सिहावा पहाड़ी, गोदावरी त्र्यंबकेश्वर। छत्तीसगढ़ राज्य सरकार ने मार्च 2022 में कौशल्या मातृत्व योजना शुरू की थी। नाटी भारत के हिमाचल प्रदेश राज्य का लोक नृत्य है। अलाउद्दीन खिलजी ने दिल्ली सल्तनत में सैनिकों के लिए दाग और हुलिया प्रथा तथा नगद भुगतान व्यवस्था की शुरुआत की थी। क्रिकेट में पिच की लंबाई 22 यार्ड होती है। लिग्नाइट के भंडार मुख्यतः तमिलनाडु के नेवेली में स्थित है। यू श्रीनिवास मंडोलिन वाद्य यंत्र के प्रसिद्ध वादक है। अनुच्छेद 19 वाक स्वातंत्र्य संबंधी विशिष्ट अधिकारों का संरक्षण करता है। वर्ष 2021 में संस्कृत शास्त्रों और वेदों के ज्ञान को पुनर्जीवित करने के लिए वैदिक शिक्षा और संस्कार बोर्ड की स्थापना की योजना बनाने के लिए राजस्थान सरकार चर्चा में थी। भारत के पंद्रहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष एन के सिंह थे। स्वतंत्र बंगाल राज्य की स्थापना मुर्शीद कुली खान ने की थी। 2011 की जनगणना के अनुसार भारत में कृषि श्रमिकों का प्रतिशत हिस्सा चौवन पॉइंट छः प्रतिशत है। वर्ष 1955 में खोजे गए एक धात्विक रेडियोधर्मी परायूरेनियम तत्व मेंडेली मेंडेलीवियम है, जिसका एक्टिनाइड श्रृंखला में परमाणु क्रमांक 101 है। रोगों एवं उनके कारकों का सही मिलान निम्नवत है। मधुमेह, insulin, goitre, thyroxine, Cushing syndrome, cortisol.
एक्रोमेगाली, पीयूष ग्रंथि। सिरपुर राष्ट्रीय नृत्य और संगीत महोत्सव हर वर्ष भारत के छत्तीस छत्तीसगढ़ राज्य में आयोजित किया जाता है। ऋग्वेद में दशराग युद्ध, दस राजाओं का युद्ध का उल्लेख है। वर्ष 2020-21 के लिए वार्षिक सकल घरेलू उत्पाद मौजूदा कीमतों पर इंजीनियरिंग वस्तुओं के माल निर्यात का प्रतिशत हिस्सा अधिकतम था। सीलेंट्रेटा में द्विपक्षीय सममिति नहीं है। अनुमानित व्यय और अनुमानित प्राप्तियां सरकारी बजट द्वारा दर्शाई जाती हैं। पांचवी पंचवर्षीय योजना डीपी धर द्वारा बनाई और लॉन्च की गई थी। 1911 में अल्फा क्षय के अर्ध आयुकाल और उत्सर्जित अल्फा कणों की ऊर्जा के लिए एक प्रयोग सिद्ध संबंध गीगर और नट्टल ने खोजा था। प्रसिद्ध नर्तक बिरजू महाराज ने वर्ष 2016 में बाजीराव मस्तानी फिल्म के लिए सर्वश्रेष्ठ नृत्य निर्देशक का फिल्म फेयर पुरस्कार जीता था। अटैक लाइन कबड्डी से संबंधित नहीं है, जबकि बल्क लाइन, बोनस लाइन तथा एंड लाइन कबड्डी से संबंधित है। 19वीं शताब्दी के पूर्वार्ध में जॉन डाल्टन ने खोज की कि प्रत्येक रासायनिक तत्व एक अद्वितीय प्रकार के परमाणु से बना होता है और वे परमाणु अपने द्रव्यमान के अनुसार भिन्न होते हैं। कपास, जूट तथा लोहा और इस्पात उद्योग ब्रिटिश शासन के दौरान संचालित थे। सम्राट अशोक ने अपने राज्याभिषेक के आठ वर्ष बाद कलिंग पर विजय प्राप्त की। विकार और हार्मोन ग्रंथि, एडिसन रोग, अधिवृक्क ग्रंथि, हाशिमोटो रोग, अवटु ग्रंथि, एक्रोमेगेली, वृद्धि हार्मोन, शियाद, वैसोप्रेसिन। वर्ल्ड कप 2022 में अंडर 19 भारतीय क्रिकेट टीम के कप्तान यश ढुल थे। भौतिक गुणधर्म और इकाई। विद्युत धारा एम्पीरियर एम्पियर, वोल्टेज वोल्ट, धारिता फेरड, चुंबकीय क्षेत्र टेस्ला। पोंगल त्योहार के नाम में उबालना या उबलना का अर्थ जुड़ा है। मंगलुरु, कांडला, मार्मुगाओ और हल्दिया बंदरगाह में से हल्दिया बंदरगाह भारत के पश्चिमी तट पर स्थित नहीं है। प्रश्नगत विकल्पों के अनुसार हिमालय के दार्जिलिंग और सिक्किम हिमालय में इसकी सबसे ऊंची पर्वत चोटी कंचनजंगा स्थित है। विटामिन और खनिज हमारे शरीर में उपापचयी अभिक्रियाओं के लिए सहायक होते हैं। हेलाइट अवसादी खनिज है जिसे सभी लोग नमक के रूप में जानते हैं। आमतौर पर ऐसी शुष्क जलवायु में बनता है जहां समुद्र का पानी बाष्पित हो जाता है। वर्ष 2019 वर्ष में अंतर्राष्ट्रीय खगोलीय संघ द्वारा भारतीय संगीतकार पंडित जसराज के नाम पर मंगल और बृहस्पति के बीच एक छोटे ग्रह का नाम रखा गया था। अलाउद्दीन खिलजी के शासनकाल के दौरान वस्त्र बाजार को सराय ए अदल के रूप में जाना जाता था। 1000 फीट की ऊंचाई से छलांग लगाने वाली भारतीय सेना की पहली महिला सैनिक स्काई डाइवर लांस नायक मंजू हैं। अप्रैल 2022 तक प्राप्त आंकड़ों के अनुसार आदर्श कुमार गोयल राष्ट्रीय हरित अधिकरण के अध्यक्ष थे। रैयतवाड़ी बंदोबस्त, जिसमें काश्तकारों को सीधे सरकार को वार्षिक कर चुकाना पड़ता था, शुरुआत में मद्रास और बॉम्बे प्रांत में शुरू किया गया था। भारत से इंग्लैंड को धन निकासी का सिद्धांत देने वाले पहले राष्ट्रवादी व्यक्ति दादा भाई नौरोजी थे। कतर देश ने फीफा विश्व कप 2022 की मेजबानी की। भारतीय संविधान के अनुच्छेद 141 में उल्लेख है कि सर्वोच्च न्यायालय द्वारा घोषित कानून सभी न्यायालयों पर बाध्यकारी है। वयस्क मताधिकार का प्रयोग करना भारतीय संविधान में मौलिक कर्तव्यों के अंतर्गत नहीं आता है। अर्थव्यवस्था में ऋण उधार को हतोत्साहित करने के लिए केंद्रीय बैंक बैंक दर बढ़ा सकता है। भारत में आधुनिक नृत्य का जनक उदय शंकर को जाना जाता है। सितंबर 2021 में जिला अस्पतालों के प्रदर्शन में सर्वोत्तम अभ्यास शीर्षक से नीति आयोग द्वारा जारी रिपोर्ट के अनुसार जिला अस्पतालों में औसतन प्रति लाख जनसंख्या पर 24 बिस्तर हैं। प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना वर्ष 2015 में प्रारंभ की गई थी। खेमराज को लोक संगीत और कुद नृत्य में उनके योगदान के लिए संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार मिला। यह लोक नृत्य जम्मू और कश्मीर केंद्र शासित प्रदेश का है। भारत में राष्ट्रीय जलमार्गों का अनुरक्षण भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण करती है। प्रज्वला चैलेंज विचारशील दिमागों को बदलाव लाने हेतु एक मंच प्रदान करने के लिए एक राष्ट्रव्यापी पहल ग्रामीण विकास मंत्रालय द्वारा शुरू की गई थी। कथक के लखनऊ घराने की स्थापना ईश्वरी प्रसाद ने की थी। माजुली महोत्सव मनाने के लिए असम राज्य प्रसिद्ध है। 2011 की जनगणना के अनुसार भारत का जनसंख्या घनत्व तीन सौ बयासी व्यक्ति पर किलोमीटर है। अपने संविधान में मौलिक कर्तव्यों को शामिल करने वाला पहला देश सोवियत संघ यूएसएसआर था। सातवीं पंचवर्षीय योजना का उद्देश्य खाद्यान्न उत्पादन में तेजी से वृद्धि कर वृद्धि करना था। वर्ष 2021 के अप्रैल महीने में एक विशेषज्ञ समूह के मार्गदर्शन में प्रवासी कामगारों पर अखिल भारतीय सर्वेक्षण शुरू किया गया। आईसीसी महिला टी ट्वेंटी विश्व कप 2020 में पहली बार भाग लेने वाली टीम थाईलैंड थी। पशु कोशिकाओं में राइबोसोम, सूत्रकणिकाएं और लयनकाय पाए जाते हैं। पहला महिला क्रिकेट विश्व कप इंग्लैंड में आयोजित किया गया था। तालीकोटा की लड़ाई के बाद विजयी सेनाओं ने विजयनगर शहर को लूट लिया था। विक्टोरिया झील तंजानिया, युगांडा और केन्या देशों में है। शुष्क बर्फ, अमोनियम क्लोराइड, नेफ्थलीन की गोलियां और कपूर, ये सभी यौगिक ऊर्ध्वपातक पदार्थ के उदाहरण हैं।
सकल राजकोषीय घाटे को मापने का सूत्र सकल राजकोषीय घाटा बराबर शुद्ध घरेलू ऋण प्लस आरबीआई से ऋण प्लस विदेश से ऋण। वर्ष 1975 में कार्बनिक अणुओं और अभिक्रियाओं के त्रिविम रसायन स्टीरियोकेमिस्ट्री में उनके शोध के लिए नोबेल पुरस्कार व्लादिमीर प्रीलोग को दिया गया था। बांस, अधिपादप, एनी, सेमुल, गुटेल और मुंडेन जैसी पौधों की किस्में भारत के अर्ध उष्णकटिबंधीय वनों में पाई जाती हैं। उस्ताद हस्सू खान संगीत के ग्वालियर घराने के संस्था संस्थापकों में से एक थे। जयंतिया पहाड़ियाँ मेघालय पठार का हिस्सा हैं। अनुबंधित से अनुबंधित सेवा के लिए अर्हता प्राप्त करने वाले पहले भारतीय सत्येंद्र नाथ टैगोर थे। शुंग वंश का अंतिम राजा देवभूत था। ईश्वरी प्रसाद भारतीय शास्त्रीय नृत्य कथक से संबंधित हैं। भारत का सर्वोच्च न्यायालय 26 जनवरी 1950 को अस्तित्व में आया। खान बहादुर ने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेतृत्व बरेली से किया था। दिल्ली विधानसभा के सम्मन के खिलाफ फेसबुक की याचिका को उच्चतम न्यायालय ने जुलाई 2021 में खारिज कर दिया था। भारत सरकार अधिनियम 1919 के साथ मांटेग्यू चेम्सफोर्ड सुधारों ने प्रांतों में द्वैत शासन की शुरुआत की थी। पत्तनु पत्तनुलकर रेशम बुनकर थे जो गुजरात क्षेत्र से विजयनगर में चले गए। अन्नामलाई पहाड़ियां पश्चिमी घाट का हिस्सा हैं। एनिमेलिया जगत के चिपिट कृमि समूह में अखंडित द्विपार्श्विक रूप में सममित कोमल शरीर होते हैं, जिनमें एक त्रिकोण की संरचना कोशिकाओं की तीन परतें होती हैं और यह किसी प्रगुहा, कंकाल और गुदा से रहित होती हैं। रविन्द्रनाथ टैगोर पहले गैर यूरोपीय थे जिसे वर्ष 1913 में उनकी कृति गीतांजलि के लिए साहित्य में नोबेल पुरस्कार मिला था। नाट्यशास्त्र में भरतनाट्यम की सैद्धांतिक नींव पाई गई है। भारत में सूक्ष्म वित्त संस्थाओं के सूक्ष्म वित्त ऋण को उधारकर्ता के जमा पर ग्रहण ग्रहणाधिकार लियन के साथ जोड़ा जाना चाहिए। पंडित अयोध्या प्रसाद ताल वाद्य यंत्रों प्रहार द्वारा बजाया जाने वाला से जुड़े हैं। जवाहर रोजगार योजना सातवीं पंचवर्षीय योजना में शुरू की गई थी। रामकृष्ण तालुकदार को सत्रिया नृत्य शैली में उनके योगदान के लिए वर्ष 2018 में संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार मिला। ये असम नृत्य शैली से संबंधित है। केंद्रीय पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय ने वर्ष 2022 में ई अपशिष्ट प्रबंधन नियमों को अधिसूचित किया। ये नियम 1 अप्रैल 2023 से लागू हैं। बस्तर दशहरा का दस दस दिवसीय उत्सव भारत के दक्ष छत्तीसगढ़ राज्य से संबंधित है।
बीच वॉलीबॉल टीम में जीरो स्थानापन्न खिलाड़ी होते हैं। भारतीय संविधान का अनुच्छेद 323 लोक सेवा आयोग की आयोगों की रिपोर्टों से संबंधित है। रोवर्स कप फुटबॉल खेल से संबंधित है। 2010-2012 के दौरान समीक्षित विश्व मौसम विज्ञान संगठन की रिपोर्ट के अनुसार लीबिया के अल अजीजियाह में अट्ठावन डिग्री सेल्सियस का उच्चतम पंजीकृत छाया तापमान दर्ज किया गया था। टंगस्टन, रीनियम, सिलिकॉन और प्लेटिनम में से सिलिकॉन आधुनिक आवर्त सारणी के आवर्त छह से संबंधित नहीं है। भारत की राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू द्वारा 30 नवंबर 2022 को प्रदान किया गया मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार 2022 शरद कमल को दिया गया था। 2011-12 के लिए राष्ट्रीय गरीबी रेखा का प्राकलन भारत के ग्रामीण क्षेत्रों के लिए प्रति व्यक्ति प्रति माह 816 रुपये पर किया गया था। कोशिका झिल्ली के दोनों और मौजूद कुछ अणुओं के लिए चुनिंदा रूप से परागम्य है। लैंथेनाइड को प्राय दुर्लभ मृदा तत्व कहा जाता है। मेगस्थनीज की पुस्तक इंडिका में भारतीय समाज के सात वर्गों का उल्लेख है। अगस्त 2021 में प्रधानमंत्री ने सार्वजनिक वितरण प्रणाली पीडीएस और मिड डे मील योजना सहित विभिन्न सरकारी योजनाओं के तहत चावल के वर्ष 2024 तक फोर्टिफिकेशन की घोषणा की है। भारतीय संविधान के राज्य के नीति निदेशक तत्व आयरलैंड से गृहीत किए गए थे। औसत समुद्र तल से 3000 मीटर की ऊंचाई पर हिमालय की पीर पंजाल श्रेणी में अति आधुनिक विशेषताओं वाली अटल सुरंग बनाई गई है। हिमाचल प्रदेश का डोंगरी उत्सव मुख्य रूप से हिंदुओं द्वारा मनाया जाता है। सीखने का विकास करना वर्ष 2021 में भारत सरकार द्वारा शुरू किए गए national digital education architecture architecture N D E A R का एक परिदृश्य नहीं है। पानीपत की तीसरी लड़ाई के दौरान मुगल सम्राट शाह आलम द्वितीय था। भारत सरकार के आर्थिक सर्वेक्षण 2022-23 में उल्लेख के अनुसार आधार अधिनियम 2016 की धारा सात के तहत अधिसूचित 318 केंद्रीय योजनाओं के सामाजिक वितरण के लिए आधार एक आवश्यक टूल है। दादा भाई नौरोजी रहनुमाई मजदायासन सभा या रिलीजियस रिफॉर्म एसोसिएशन के संस्था संस्थापकों में से एक थे। चंपारण सत्याग्रह वर्ष 1917 में हुआ था। उन्नीस सौ इक्यावन से 1981 को भारत में जनसंख्या विस्फोट की अवधि के रूप में जाना जाता है। पूर्व पश्चिम गलियारा कॉरिडोर सिलचर और पोरबंदर को आपस में जोड़ता है।
वाजवूर भरतनाट्यम शास्त्रीय नृत्य की शैलियों में से एक है। अवर्णी लवक ल्यूकोप्लास्ट का इलायोप्लास्ट रूप तेल संश्लेषण और भंडारण में दक्ष होता है और परागकणों में उन कोशिकाओं की परत में मुख्य रूप में पाया जाता है जो परागकणों को विकसित करती हैं। अर्जुन सिंह धुर्वे को मध्य प्रदेश राज्य के बैगा नृत्य में उनके योगदान के लिए 2022 में पद्मश्री से सम्मानित किया गया था। अगस्त 2021 में तत्कालीन शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान द्वारा की गई घोषणा के अनुसार समग्र शिक्षा योजना दो की अवधि एक अप्रैल 2021 से 31 मार्च 2026 तक है। स्वयं सहायता समूह में ऋण और बचत संबंधी निर्णय समूह के सदस्यों द्वारा लिए जाते हैं। जब भारत में पहली पंचवर्षीय योजना तैयार की गई थी, तब जवाहरलाल नेहरू आयोग, जवाहरलाल नेहरू योजना आयोग के अध्यक्ष थे। भारतीय संविधान के अनुच्छेद एक सौ इक्यावन में वर्णित है कि जब तक किसी संदर्भ में आवश्यक न हो, अभिव्यक्ति राज्य में जम्मू और कश्मीर शामिल नहीं है तथा साथ में संविधान संशोधन अधिनियम ने एक ही व्यक्ति को दो या दो से अधिक राज्यों के राज्यपाल के रूप में नियुक्त करने का प्रावधान किया है। चक्रवात का केंद्र एक शांत क्षेत्र होता है, इसे तूफान का नेत्र कहा जाता है। लता मंगेशकर का जन्म ब्रिटिश भारत के इंदौर शहर में हुआ था। कार्बाल्डिहाइड प्रत्यय तब प्रयुक्त है जब सी एच ओ समूह किसी वलय या वलय तंत्र के कार्बन परमाणु या विषम परमाणु हेटेरोएटम से जुड़ा होता है। कौटिल्य के अर्थशास्त्र के अनुसार मौर्य प्रशासन में घुड़सवार सेना के कमान अधिकारी को अश्वाध्यक्ष के नाम से जाना जाता था। कार्ल फ्रेडरिक गॉस और विल्हेम एडवर्ड वेबर ने दुनिया के पहले विद्युत चुंबकीय टेलीग्राफ का आविष्कार 1833 में किया था। भारत ने पहली बार हॉकी में विश्व कप का खिताब वर्ष 1975 में जीता था। कोपेन की योजना के अनुसार भारत में ध्रुवीय प्रकार की जलवायु को अक्षर ई से निरूपित किया जाता है। भारतीय संविधान में मौलिक कर्तव्यों की अवधारणा सोवियत संघ यूएसएसआर के संविधान से ली गई है। नेहरू ट्रॉफी नौका दौड़ का आयोजन केरल राज्य द्वारा किया गया था। फलों में पाए जाने वाले घुलनशील फाइबरों में से पेक्टिन खाना बनाने और पैकिंग में एक थिकनर के रूप में उपयोग किया जाता है। तमिलनाडु भारत के अरुणाचल प्रदेश राज्य के बौद्ध समुदाय द्वारा मनाया जाने वाला त्योहार है। ग्रेनाइट आग्नेय शैल है। सामान्य नाम आधुनिक आवर्त टेबल में समूह सदस्य। अल्कली मेल मेटल्स एक, अल्काई अल्कालाइन अर्थ मेटल्स दो, हेलोजन सत्रह, नोबल गैस अठारह। सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस एस के कौल ने वर्ष 2022 में ईडी प्रमुख के कार्यकाल विस्तार के खिलाफ एक याचिका पर सुनवाई से खुद को पृथक करने के लिए खबरों में थे। चेन्नई सुपर किंग्स भारत का पहला स्पोर्ट्स यूनिकॉर्न बन गया, जिसका मार्केट कैप 30 जनवरी 2022 तक 7,600 करोड़ रुपए के उच्च स्तर को छू गया था।
जिस वायसराय ने ऐतिहासिक स्मारकों के जीर्णोद्धार और संरक्षण में गहरी दिलचस्पी ली वह लॉर्ड कर्जन थे। राष्ट्रमंडल खेल 2022 बर्मिंघम में आयोजित किए गए थे। 2011 की जनगणना के आंकड़ों के अनुसार भारत में जनसंख्या घनत्व तीन सौ बयासी व्यक्ति प्रति किलोमीटर स्क्वायर है। भारत में राजकीय नीति निदेशक सिद्धांतों डीपीएसपी को आयरलैंड आयरिश के संविधान से गृहीत किया था। झारखंड में पाई जाने वाली लोहे की खदानों ने प्राचीन भारत में मगध साम्राज्य के उदय में सहयोग दिया था। भारत में न्यायिक समीक्षा का अर्थ है कि कानून की अदालतों के पास संविधान के प्रावधानों के संदर्भ में विधायी और अन्य सरकारी कार्रवाई की वैधता का परीक्षण करने की शक्ति है। न्यायिक समीक्षा की शक्ति मुख्य रूप से भारत के उच्च न्यायालयों और सर्वोच्च न्यायालयों में न्यायालय में निहित है। असंतृप्त हाइड्रोकार्बन के दहन पर उत्पन्न ज्वाला का रंग पीला होता है। पेक्टिन जो फलों की कठोरता और कोमलता के लिए उत्तरदायी होता है, मुख्य रूप से गैलेक्टो गैलेक्टुरोनिक अम्ल से बना होता है। लुड्डी भारत के पंजाब राज्य का लोक नृत्य है। निर्यात और आयात के लिए मांग की लोच का इकाई से अधिक होने पर देश अपने भुगतान शेष में अवमूल्यन द्वारा सुधार कर सकता है। वित्तीय वर्ष 2015-16 के दौरान भारत सरकार द्वारा जल क्रांति अभियान शुरू किया गया था। विजयनगर साम्राज्य में अमारा नायक सैन्य कमांडर थे। फरवरी 2022 में शिक्षा मंत्रालय एमओई ने नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति एनईपी के अनुरूप वयस्क शिक्षा के सभी पहलुओं को शामिल करने हेतु अगले पाँच वर्षों के लिए नव भारत साक्षरता कार्यक्रम नामक नई योजना को स्वीकृति दी। बैक टू वेदास, वेदों की ओर लौटो, आर्य समाज आंदोलन का नारा था। भारत वन स्थित रिपोर्ट 2019 के अनुसार भारत में 21.67 प्रतिशत वन क्षेत्र हैं। वर्ष 2010 असम में बिहू उत्सव वर्ष में तीन बार मनाया जाता है। असम में बिहू उत्सव वर्ष में तीन बार मनाया जाता है। भारतीय संविधान का अनुच्छेद तेईस में शोषण के विरुद्ध अधिकार से संबंधित है। वैधानिक तरलता अनुपात के अंतर्गत व्यापारिक बैंक अपनी कुल परिसंपत्तियों का एक निश्चित प्रतिशत तरल रूप में रखते हैं। खाना पकाने की स्पिट रोस्टिंग में भोजन की ऊष्मा के स्रोत पर धीरे धीरे गर्म किया जाता है और आग के संबंध में भोजन की स्थिति के आधार पर उच्च ताप और वायु संवहन द्वारा पकाया जाता है।
सॉरी, स्थायी चुंबक बनाने के लिए स्टील सबसे उपयोगी है। दबीर एक खास दिल्ली सल्तनत के अधीन दीवाने इंशा विभाग का प्रमुख था। एंटोनी लावोजियर ने वर्ष सत्रह सौ सतासी में रासायनिक नामकरण के लिए तरीके प्रकाशित किए, जिसमें उन रासायनिक यौगिकों के नामकरण के नियम शामिल थे जो आज भी उपयोग में है। सितारा देवी, शाश्वत शाश्वती सेन और उर्मिला नगर उर्मिला नगर ये सभी कथक शास्त्रीय नृत्य से संबंधित हैं। आध्यात्मिक सत्य की खोज के लिए गठित तत्वबोधिनी सभा की स्थापना देवेंद्र नाथ टैगोर ने की थी। दीपिका पल्लिकल स्क्वैश से जुड़ी हैं। स्वतंत्र भारत में उत्तर प्रदेश राज्य की पहली महिला राज्यपाल सरोजिनी नायडू की नियुक्ति की गई थी। भारत सरकार अधिनियम 1919 के द्वारा भारत में केंद्र स्तर पर द्विसदनीय विधायिका की शुरुआत की गई थी। भोरताल नृत्य असम में प्रसिद्ध है। जनगणना 2011 के अनुसार विकल्पगत राज्यों की साक्षरता दर का अवरोही क्रम निम्नवत है। केरल, हिमाचल प्रदेश तथा हरियाणा। भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण एनएचएआई ने अपना कार्यभार वर्ष उन्नीस सौ पिचानवे में किया था। सात जनवरी 2023 को राष्ट्र संत तुकडोजी महाराज नागपुर विश्वविद्यालय में 108वीं भारतीय विज्ञान कांग्रेस का समापन हुआ। प्रोफेसर एस आर निरंजना ने doctor C V Raman birth centenary award जीता। जंतु संघ आर्थ्रोपोडा में शरीर, सिर, वक्ष और उदर में विभाजित होता है। आकार सबसे बड़े से छोटे के अनुसार महासागरों का सही क्रम इस प्रकार है। प्रशांत महासागर, अटलांटिक महासागर, हिंद महासागर, आर्कटिक महासागर। हिंदुस्तानी गायक पंडित एम बैंक वेंकटेश कुमार को 2022 कालिदास सम्मान से सम्मानित किया गया था 2022 में। आईसीसी पुरुष टी ट्वेंटी विश्व कप 2021 का विजेता कौन था? ऑस्ट्रेलिया। काल बैसाखी बंगाल और असम में शाम के समय आने वाला एक भयानक तूफान है। चार वेदों में से अथर्ववेद में बुरी आत्मा और बीमारियों से बचने के लिए जादू, मंत्र और तंत्र मंत्र का संग्रह है।
मुख्यतः राजकुमार शुक्ल के कहने पर महात्मा गांधी किसानों की समस्याओं को समझने के लिए चंपारण गए थे। ब्यूटेन दो ऑल द्वितीयक एल्कोहल है। लाई हारोबा भारत के मणिपुरी नृत्य का एक प्रारंभिक रूप है रूप है। लघु उद्योगों की इकाइयों को बड़े उद्योगों, उद्योग की इकाइयों के निवेश के आधार पर अलग किया जाता है। मगध महाजनपद गंगा और सोन नदियों से घिरा हुआ था। सरकार द्वारा संग्रहित जीएसटी सरकार की राजस्व प्राप्ति का एक उदाहरण है। आवेशित कणों का पता लगाने के लिए क्लाउड चैम्बर के विकास के लिए वर्ष 1927 में आर्थर कॉम्पटन के साथ चार्ल्स विल्सन को नोबेल पुरस्कार प्रदान किया गया था। गुरुवायूर एकादशी भारत के केरल राज्य का सांस्कृतिक उत्सव है। भारतीय संविधान का अनुच्छेद दो संसद को अपने द्वारा बनाए गए कानूनों के बेहतर प्रशासन के लिए अतिरिक्त अदालतें स्थापित करने की शक्ति देता है। छियासीवें संवैधानिक संशोधन के तहत राज्य 6 से 14 वर्ष तक की आयु वाले सभी बच्चों को मुफ़्त और अनिवार्य शिक्षा प्रदान करेगा। भारत में जनगणना पहली बार अठारह सौ बहत्तर में लॉर्ड मेयो के अधीन शुरू की गई थी। चीन ने पैरा ओलंपिक पैरालंपिक 2020 में सर्वाधिक स्वर्ण पदक जीते। कितने जीते थे ये आप लोग कमेंट करके बताइए। पादप कोशिका का सबसे बाहरी आवरण कोशिका भित्ति कहलाता है। I I S C O Indian Iron and Steel Company ने अपना पहला कारखाना हीरापुर में स्थापित किया था। ओबेलिया एक ऐसा जीव है जो समयकांतरण मेटाजेनेसिस प्रदर्शित करता है। पैट कर पैट कमिंस नवंबर 2021 में ऑस्ट्रेलियाई पुरुष टेस्ट टीम की पूर्णकालिक कप्तानी करने वाले पहले तेज गेंदबाज बने। 110 मीटर बाधा में दौड़ में 110 मीटर बाधा दौड़ में फ्लाइटों की संख्या 10 होती है। पेन्नार, भारथा, पुझा, पंबा और पेरियार नदियों में से पेन्नार नदी केरल राज्य में नहीं बहती है, ये आंध्र प्रदेश और कर्नाटक राज्य में बहती है। दिल्ली के सुल्तान गयासुद्दीन बलबन ने अपने दरबार में सिजदा और पैबोस की प्रथा की शुरुआत की थी। भारतीय संगीतकार रविशंकर ने सर्वश्रेष्ठ चैम्बर संगीत प्रदर्शन के लिए वर्ष उन्नीस सौ अड़सठ में अपना पहला ग्रैमी पुरस्कार वेस्ट मीट ईस्ट एल्बम के लिए जीता था। हर वर्ष मनाए जाने वाले गुरु गुरु केलुचरण महापात्रा पुरस्कार उत्सव का नाम ओडिसी नृत्य शैली के प्रसिद्ध शास्त्रीय नर्तक के नाम पर रखा गया है। उत्तराखंड के राज्यपाल लेफ्टिनेंट जनरल सेवानिवृत्त गुरमीत सिंह ने जनवरी 2023 में राज्य सरकार की नौकरियों में महिलाओं को 30 प्रतिशत आरक्षण प्रदान करने वाले विधायी विधेयक को मंजूरी दी है।
पश्चिमी चक्रवाती विक्षोभ भूमध्य सागर से उत्पन्न होता है। फारसी में लिखी गई पुस्तक गिफ्ट टू मोनोथिस्ट के लेखक राजा राममोहन राय हैं, जिसमें अनेकेश्वरवाद की निंदा की गई है। पश्चिम बंगाल राज्य की विधानसभा ने वर्ष 2021 में विधान परिषद बनाने का प्रस्ताव पारित किया। सती सती प्रथा का पहला अभिलेखी उदाहरण गुप्त काल में मिलता है। अलाउद्दीन खिलजी ने अपनी राजधानी शीरी नाम से बनवाई थी। इंडियन प्रीमियर लीग की शुरुआत वर्ष 2008 में हुई थी। जोनपा लेक्सो भूटान का एक स्वागत नृत्य है। भारतीय संविधान का अनुच्छेद 28 द्वारा वित्त पोषित किसी भी शिक्षण संस्थान में धार्मिक शिक्षा को प्रतिबंधित करता है। उपर्युक्त कार्बनिक यौगिकों के सेट का क्रमशः नाम इस प्रकार है। फ्यूरॉन, फ्यूरान, इसका नाम है फ्यूरान। पिरिडीन, आप मैं एक वर्ड बना दे रही हूँ, आप इसी से समझ लीजिए, तथा थायोफीन। भारत न्याय रिपोर्ट के दूसरे संस्करण के अनुसार भारत में न्याय वितरण में 18 बड़े और मध्यम आकार के राज्यों प्रति एक करोड़ की आबादी वाले में से महाराष्ट्र राज्य पहले स्थान पर है। टेस्ला एक भौतिक इकाई है जिसे उस क्षेत्र की तीव्रता के रूप में परिभाषित किया जाता है जो चालक के प्रति मीटर प्रति एम्पियर सब क्लॉज ए बल के न्यूटन एन का उत्पादन करती है। भारतीय संविधान के अनुच्छेद एक सौ सड़सठ के तहत वर्णित मुख्यमंत्री का कर्तव्य मंत्रिपरिषद के सभी निर्णयों की सूचना राज्यपाल को देना है। सही सुमेलन निम्नवत है। इधर विकार दिए गए हैं, इधर एंजाइम है। गाउशर रोग ग्लूकोसेरेब्रोसिडेज, हंटर संलक्षण इडुरोनेट टू सल्फेटेज, टे साक्ष रोग हेक्सोसामिनिडेस, हेक्सोसामिनिडेस ए, फेनिल कीटोन मोए, फेनिल कीटोन में फेनिल एलनिन हाइड्रोक्सिलेज। धालो भारत के गोवा राज्य का लोक नृत्य है। 16 जुलाई 2021 के एक आदेश के बाद भारत के सर्वोच्च न्यायालय ने नवंबर 2021 में फास्टर इलेक्ट्रॉनिक प्रणाली की शुरुआत की, जिसके माध्यम से इसके महत्वपूर्ण निर्णयों को इलेक्ट्रॉनिक रूप से जेल अधिकारियों और जांच एजेंसियों को भेजा जा सकता है। बंगाल की दोहरे शासन व्यवस्था की नीति गवर्नर जनरल लॉर्ड क्लाइव के दिमाग की उपज थी। वेतन, किराया, पेंशन और ब्याज में से पेंशन उपादान भुगतान का उदाहरण नहीं है। नारली पूर्णिमा भारत के महाराष्ट्र राज्य में मानसून के मौसम के अंत का प्रतीक है। भारतीय संगीत निर्देशक शिवमणि को वर्ष 2019 में पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित किया गया था, जिन्हें मुख्यतः भारत के एक प्रमुख ढोल वादक ड्रामर के रूप में भी जाना जाता है। श्वेत क्रांति दुग्ध उत्पादन से संबंधित है, जबकि विकल्पगत अन्य सभी कृषि उत्पादन से संबंधित है। भारत का सबसे बड़ा कंटेनर बंदरगाह जल जवाहरलाल नेहरू बंदरगाह है।
गोरुमारा राष्ट्रीय उद्यान पश्चिम बंगाल राज्य में स्थित है। भरतनाट्यम की मशहूर नृत्यांगना मृणालिनी साराभाई को मृणालिनी साराभाई को कथकली नृत्य शैली के लिए भी जाना जाता था। अनार, बैंगन, काला गाजर और लाल पत्ता गोभी में फिनोली समूह से संबंधित एंथोसायनिन में जल में घुलनशील वर्णक मौजूद होता है। केरल के तटीय क्षेत्रों में दिन और रात के तापमान में बहुत कम अंतर होता है। मैरी कॉम को घरेलू फार्मा प्रमुख कंपनी ल्यूपिन लिमिटेड ने वर्ष 2022 में अपने शक्ति अभियान के लिए ब्रांड एम्बेसडर के रूप में नामित किया था। वर्ष 1942 में ब्रिटिश सरकार ने भारत में क्रिप्स मिशन भेजा। फीफा अंडर सत्रह महिलाएं महिला विश्व कप 2022 की मेजबानी भारत द्वारा की गई थी। भारत की जनगणना 2011 के अनुसार भारत के हिमाचल प्रदेश की कुल जनसंख्या में हिंदू जनसंख्या का प्रतिशत सर्वाधिक है। चंद्रशेखर ने भारत के प्रधानमंत्री के रूप में सबसे कम अवधि तक अपनी सेवाएं दी। वर्ष 2023 में आईपीएस अधिकारी शशि प्रभा द्विवेदी पंजाब पुलिस महानिदेशक बनने वाली पहली महिला अधिकारियों में से एक है। तुगरिल बेग ने दिल्ली के सुल्तान बलबन के विरुद्ध विद्रोह किया और स्वयं को बारह में बंगाल का स्वतंत्र शासक घोषित किया। प्राणियों में पाए जाने वाले अंतःपरजीवी चपटे कृमि होते हैं। Divine tides divine tides album के रिकी केज ने वर्ष 2023 में अपना तीसरा ग्रेमी पुरस्कार जीता। कृषि का व्यावसायीकरण विपणन योग्य अधिशेष का एक संकेत है। फरवरी 2022 में पश्चिम बंगाल ने कक्षा एक से सात तक के छात्रों के लिए परय शिक्षालय नाम से एक ओपन एयर कक्षा कार्यक्रम शुरू किया। वर्ष 1922-23 में नाबार्ड ने स्वयं सहायता समूह बैंक सहबद्धता कार्यक्रम शुरू किया था। वातावरण की कुछ भौतिक और रासायनिक एजेंसियों द्वारा भूपर्पटी की चट्टान चट्टाने चट्टानों के आंतरिक विघटन और या रासायनिक अपघटन की एक प्राकृतिक प्रक्रिया को अपक्षय के रूप में जाना जाता है। अपक्षय के रूप में। चौदह अप्रैल को तमिल कैलेंडर का पहला दिन पुथांडु के रूप में मनाया जाता है। लहसुन की विशेष गंध सल्फर के कारण होती है। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना अठारह में हुई थी। लोमश ऋषि गुफा जो एक मानव निर्मित गुफा है, भारत के बिहार राज्य में स्थित है। भारत के संविधान की प्रस्तावना में विचार, अभिव्यक्ति, विश्वास, आस्था और उपासना की स्वतंत्रता का उल्लेख है। ओलंपिक खेलों ने खेलों में भारत ने वर्ष 1980 पुरुष पुरुषों की हॉकी स्पर्धा में स्वर्ण पदक जीता था। बंकिम चंद्र चटर्जी ने आनंद मठ लिखा, जहां से भारत का राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम लिया गया है। टी ट्वेंटी क्रिकेट मैचों में एक गेंदबाज अधिकतम चार ओवर गेंदबाजी कर सकता है। द्वितीय द्वितीयक एल्कोहल।
द्वितीयक एल्कोहल वे यौगिक हैं जिसमें एक हाइड्रोक्सी समूह OH एक संतृप्त कार्बन परमाणु से जुड़ा होता है, जिसमें दो अन्य कार्बन परमाणु भी होते हैं। मनाली और केलांग के बीच यात्रा के समय कुल दूरी को कम करने वाली सबसे लंबी राजमार्ग एकल ट्यूब सुरंग का नाम अटल सुरंग है। खंबात की खाड़ी, कच्छ की खाड़ी और सुंदरबन क्षेत्र में ज्वारी ऊर्जा के उपयोग के लिए आदर्श स्थिति प्रदान करते हैं। पद्मश्री, पद्म भूषण और पद्म विभूषण पुरस्कार से सम्मानित गुरु केलुचरण महापात्रा ने ओडिसी शास्त्रीय नृत्य को पुनर्जीवित करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। ग्लेन टी सीबर्ग द्वारा 1940 में खोजे गए प्लूटोनियम एक्टिनाइड का उपयोग उपग्रहों में संवेदनशील विद्युत घटकों के ऊष्मा स्रोत के साथ साथ उपग्रहों के लिए ऊर्जा स्रोत के रूप में किया जाता है। सितंबर 2022 में लेफ्टिनेंट जनरल अनिल चौहान सेवानिवृत्त को भारत के chief of defence staff CDS के रूप में नियुक्त किया गया था। पुरी के जगन्नाथ मंदिर में भारतीय शास्त्रीय नृत्य ओडिसी को चित्रित किया गया है। हैरोड डोमर विकास मॉडल बचत और निवेश की भूमिका को प्रमुखता से दर्शाने के लिए किया जाता है। भारत की पहली पंचवर्षीय योजना इस मॉडल पर आधारित थी। भारत में सबसे पुराना एल्यूमिनियम रिफाइनरी संयंत्र मुरी एल्यूमिना संयंत्र है। भूपर्पटी को क्रोण से अलग करने वाली पृथ्वी की परत को भी मैं को मेंटल कहा जाता है। स्कूली शिक्षा और साक्षरता विभाग द्वारा शुरू किया गया पढ़े भारत पठन अभियान 1 जनवरी 2022 को 100 दिनों की अवधि के लिए शुरू किए गए अंतर्दायक शिक्षक के अनुभव के लिए बच्चों को पढ़ने के लिए समर्थन और प्रोत्साहित करने के लिए है। प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना PMJJY 18 से 50 वर्ष की आयु के लोगों के लिए तीन सौ छत्तीस रुपए के वार्षिक प्रीमियम पर उपलब्ध है और किसी भी कारण से बीमा धारक की मृत्यु के मामले में दो लाख रुपए का जोखिम कवरेज प्रदान करती है। बिस्मिल्लाह खान संयुक्त राज्य अमेरिका के प्रतिष्ठित लिंकन सेंटर हॉल में प्रदर्शन के लिए आमंत्रित होने वाले पहले भारतीय बने। चितरंजन दास ने चुनाव लड़ने के लिए वर्ष 1923 में मोतीलाल नेहरू के साथ मिलकर स्वराज पार्टी की स्थापना की थी। डायरेक्टर फ्री किक शब्द फुटबॉल खेल से संबंधित है। दमित्री मेंडलीव ने आवर्त सारणी का आविष्कार अठारह सौ उनहत्तर में किया था, जिसमें रासायनिक तत्वों के प्रतीकों को उनके परमाणु भार के अनुसार क्रमबद्ध किया गया था। पारोत्सेचो के नाम से प्रसिद्ध त्योहार भूटान में मनाया जाता है। पारिस्थितिकीविद हेनरी चांडलर काउल्स अठारह सौ छियानवे में इंडियाना ड्यून, ड्यून्स में पादपों के जीवन के अध्ययन करने के लिए प्रसिद्ध है।
मौलिक कर्तव्य वैधानिक है और कानून द्वारा पर, प्रवर्तनीय नहीं है, लेकिन किसी भी मामले का निर्णय कर, करते समय न्यायालयों द्वारा दृष्टिगत रखे जाते हैं। वर्ष 1971 तक दिल्ली के उच्च न्यायालय ने हिमाचल प्रदेश पर अधिकार क्षेत्र का प्रयोग करना जारी रखा। मालेगाम समिति ने एनबीएफसी यानी गैर बैंकिंग वित्तीय कंपनी सूक्ष्म वित्त संस्था की एक नई श्रेणी के गठन की सिफारिश की। प्रकाश उत्सर्जित होने पर फास्फोरस लेपित ग्लास स्क्रीन पर केंद्रित एक इलेक्ट्रॉन बीम युक्त सीलबंद glass vacuum tube cathode ray tube कहलाती है। एथेनोइक अम्ल सिरके का पर्यायवाची है, जिसका उपयोग दुनिया भर के रसोई घरों में कुछ खाद्य पदार्थों को तैयार करने और खाना पकाने में क्षारीय सीजनिंग के रूप में किया जाता है। माटी अखोरा भारत के सत्रिया शास्त्रीय नृत्य से संबंधित है। लौह युग को यह नाम इसलिए दिया गया है क्योंकि इस समय के दौरान मध्य पूर्व और दक्षिण पूर्वी यू, यूरोप में औजारों और हथियारों में मुख्य रूप से कांसा की जगह लोहे का इस्तेमाल होने लगा था। लॉर्ड डलहौजी ने एक नीति तैयार की जिसे व्यक्तिगत का सिद्धांत डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स के रूप में जाना जाने लगा। कुब्बत अल कुब्बत अल इस्लाम मस्जिद दिल्ली में स्थित है। दिसंबर 2021 में एशियाई विकास बैंक ने भारत की स्कूली शिक्षा की गुणवत्ता में सुधार लाने और छात्रों की शिक्षा पर कोविड 19 महामारी के प्रभाव को कम करने में मदद करने के लिए भारत सरकार को 500 मिलियन डॉलर के ऋण की स्वीकृति दी। विकल्पगत महापुरुषों में स्वच्छ भारत मिशन का संबंध महात्मा गांधी से है। फीफा विश्व कप 2026 की मेजबानी कनाडा, यूएसए और मैक्सिको द्वारा की जाएगी। राजगीर चिड़ियाघर बिहार राज्य में स्थित है। पद्म भूषण और पद्म विभूषण पुरस्कार से सम्मानित सोनल मानसिंह मानसिंह भरतनाट्यम के अलावा ओडिसी नृत्य की कुशल नृत्यांगना है। भारत के बुनियादी ढांचे में क्रांति लाने के उद्देश्य से केंद्र सरकार द्वारा शुरू की गई परियोजना पीएम गति शक्ति में सात घटक शामिल है, जिन्हें इस परियोजना का इंजन कहा गया है। मौर्य स्तंभ शीर्ष सारनाथ में पाया गया था, जिन्हें शीर्ष जिन्हें सिंह शीर्ष लॉयन कैपिटल के नाम से जाना जाता है। दक्षिण भारत के भक्ति संत बसवन्ना प्रारंभ में जैन थे और बारहवीं शताब्दी में एक चालुक्य राजा के दरबार में मंत्री थे। उधार राशियों, ऋणों की वसूली, कर तथा विदेशी सहायता में से कर पूंजीगत प्राप्तियों में शामिल नहीं है। नरेंद्र मोदी ने वर्ष 2014 में संयुक्त राष्ट्र महासभा में बोल, बोलते हुए योग दिवस को अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस के रूप में मनाने का प्रस्ताव रखा था। वर्ष 1931 में ऊष्मागतिकी का शून्यता का नियम शब्द राल्फ एच फाउलर ने दिया था, जो यह प्रतिपादित करता है कि जब दो निकाय किसी तीसरे निकाय के साथ साम्य में होते हैं तो वे आपस में भी साम्य में होते हैं। भारतीय मुक्केबाजों निखत जरीन बावन किलोग्राम और नीतू 28 किलोग्राम ने फरवरी 2022 में सोफिया बुल्गारिया में बुल्गारिया में आयोजित तिहत्तर में स्ट्रैंडजा मेमोरियल बॉक्सिंग टूर्नामेंट में स्वर्ण पदक जीते। जब द्वार कोशिकाओं में जल प्रभावित होता है तो उनमें स्ट्रोमी छिद्र खुल जाते हैं। पंडित रामनारायण सारंगी वाद्य यंत्र यंत्र से संबंधित है। वर्ष 2022 में सरकार द्वारा शुरू किए गए पोर्टल का नाम जन समर्थ है, जिसका उद्देश्य आवेदक के लिए ऋण आवेदन और संवितकरण प्रक्रिया को आसान बनाना है। भारतीय संविधान के चवालीसवें संशोधन ने संपत्ति के अधिकार को मौलिक अधिकारों की सूची से हटा दिया। कांग्रेस और मुस्लिम लीग के लखनऊ अधिवेशन में ब्रिटिश शासन के विरुद्ध एक संयुक्त मोर्चा बनाने के लिए सहमत बनी थी। कथक के बनारस घराने के संस्थापक जानकी प्रसाद थे। राष्ट्रीय डोप परीक्षण प्रयोगशाला नई दिल्ली में स्थित है। भारत में राष्ट्रपति के पास किसी अपराधी को दंड, अपराधी के दंड को क्षमा करने, प्रविलंबित करने या कम करने की शक्ति है। फर्ग्यूसन कॉलेज की स्थापना बाल गंगाधर तिलक से संबंधित थे। फर्ग्यूसन कॉलेज की स्थापना से बाल गंगाधर तिलक संबंधित थे। यदि ताहिती में दाब का अंतर ऋणात्मक हो तो औसत से कम और देर से मानसून आएगा। यौगिक और उनके गलनांक का सही युग्म निम्नलिखित है। एसिटिक अम्ल 290 के, एथेनॉल एक सौ छप्पन के। ब्रिटिश शासन के दौरान भारत का निर्यात आयात से अधिक हो गया, जिसमें व्यापार संतुलन का अधिशेष हो गया। यह है अभिकथन सत्य है, जबकि इस व्यापार संतुलन के अधिशेष का उपयोग भारत के विकास और उत्थान के लिए किया गया, यह कारण अमान्य है। नलचरितम नाटक भारतीय नृत्य शैली कथकली से संबंधित है। इंडोनेशिया के राष्ट्रपति ने भारत के पहले गणतंत्र दिवस समारोह में मुख्य अतिथि के रूप में भाग लिया था। शेवराय पहाड़ियां भारत के तमिलनाडु राज्य में स्थित है। राष्ट्रीय वन नीति के संदर्भ में संयुक्त वन प्रबंधन जेएफएम नामक एक दृष्टिकोण और कार्यक्रम वर्ष 1988 में शुरू किया गया था। भारत के शिक्षित युवाओं में रोजगार योग्य योग्य कौशल की कमी के कारण शिक्षित बेरोजगारी पैदा हो गई है। जनवरी 2022 में उच्चतम न्यायालय ने एक फैसला सुनाया है कि हिंदू पर्सनल लॉ के संहिताकरण और वर्ष 1956 के हिंदू उत्तराधिकार अधिनियम से पहले भी बेटियों का पिता की संपत्ति पर समान अधिकार होगा। एसएससी सी सी एच एस एल 2022 के लिए अब चलिए देखते हैं।
2022 के ये क्वेश्चंस हैं, सॉरी SSC CHSL 2023। चलिए अब देखते हैं क्वेश्चन। महात्मा गांधी ने वर्ष 1918 में किसानों के समर्थन में गुजरात के खेड़ा जिले में एक सत्याग्रह का आयोजन किया। इंदौर शहर ने वर्ष 2022 में लगातार छठी बार भारत के सबसे स्वच्छ शहर का पुरस्कार जीता। वर्ली चित्रकला भारत के महाराष्ट्र राज्य की लोक चित्रकला है। कार्लोस अल्कारेज ने यूएस ओपन 2022 के पुरुष एकल का खिताब जीता। रिपीटर एक इलेक्ट्रॉनिक उपकरण है जो एक कमजोर संकेत प्राप्त करता है और इसे पुनः प्रेषित रिजेन, रिजेनरेट करता है, रिजनरेट करता है, जनरेट करता है और इसे पुनः प्रेषित रिजन जनरेट करता है। रजिया को दिल्ली सल्तनत के सिंहासन से 1240 ईस्वी में हटाया गया था। रजिया सुल्तान किसकी पुत्री थी, ये आप लोग कमेंट करके बताइए। भारतीय संविधान का उच्चतम न्यायालय का परामर्शदायी क्षेत्राधिकार उप, उपबंध कनाडा के संविधान से लिया गया है। कर्नाटक संगीत कर्नाटक, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु और केरल तक ही सीमित है। फर्म के वर्धित मूल्य की गणना फर्म के उत्पादन मूल्य फर्म द्वारा प्रयुक्त मध्यवर्ती वस्तुओं का मूल्य के रूप में की जाती है। कोलाइड एक विषमांगी मिश्रण है जिसके कणों का आकार बड़ा होता है। फीफा महिला विश्व कप 2023 की मेजबानी ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड करेगा। ओडिशा राज्य के मुख्यमंत्री ने फुटबॉल की संस्कृति को जमीनी स्तर पर ले जाने के लिए राज्य में फुटबॉल फॉर ऑल लॉन्च किया। खेलो इंडिया यूथ गेम्स का पांचवा संस्करण मध्य प्रदेश के आठ शहरों में आयोजित किया जाएगा। औद्योगिक प्रतिभूत बाजार को श्रेष्ठ प्रतिभूत बाजार के नाम से जाना जाता है, यह कथन असत्य है। कर्क रेखा तेईस डिग्री तीस एन भारत के छत्तीसगढ़ राज्य से होकर गुजरती है। वायुदाब हमेशा उच्च दाब क्षेत्र से निम्न दाब क्षेत्र की ओर गमन करती है। क्षोभ मंडल की औसत ऊंचाई तेरह किलोमीटर है। धीनोधर पहाड़ियां भारत के गुजरात राज्य में स्थित हैं। भारत का पहला चौबीस गुणा सात और ऊर्जा से संचालित गांव मोढेरा गुजरात राज्य में स्थित है। श्री कृष्ण सिन्हा को बिहार केसरी के नाम से जाना जाता है। थैलोफाइटा वनस्पति जगत के पौधों को शैवाल के नाम से जाना जाता है। न्यूट्रॉन की खोज जे चैडविक ने की थी। भारतीय संविधान के अनुच्छेद 355 में उल्लेख किया गया है कि बाहरी आक्रमण और आंतरिक अशांति से राज्यों की रक्षा करना केंद्र सरकार का कर्तव्य है। कंट्रोल प्लस डब्ल्यू शॉर्टकट कुंजी की का इस्तेमाल एम एस एक्सेल 365 में खुली हुई वर्कबुक को बंद करने के लिए किया जाता है। शेरशाह फिल्म को वर्ष 2022 में बेस्ट फिल्म पॉपुलर चॉइस का फिल्म फेयर पुरस्कार मिला। वाट और मापों के मानक नियत करना भारतीय संविधान की सातवीं अनुसूची की संघ सूची के अंतर्गत आता है। बिहार राज्य में वर्ष 2021 की स्थिति के अनुसार भारत में सोने के अयस्क का सबसे बड़ा भंडार है।
भारतीय संविधान का अनुच्छेद 226 उच्च न्यायालयों की रिट से संबंधित है। भारत में शेयर बाजार में निवेशकों की सुरक्षा करने वाली प्राथमिक वित्तीय संस्था भारतीय प्रतिभूति और विनिमय बोर्ड सेबी है। अक्टूबर 2022 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने हिमाचल प्रदेश में रा, हिमाचल प्रदेश राज्य में बल्क ड्रग पार्क की आधारशिला आधारशिला रखी। Control plus L plus one shortcut कुंजी का इस्तेमाल एम एस वर्ड तीन सौ पैंसठ में प्रिंट प्रीव्यू पर जाने के लिए किया जाता है। बनास नदी का उद्गम स्थल राजस्थान में है। रोजर फेडरर ने सितंबर 2022 में लॉन टेनिस से संन्यास ले लिया। भारत की गोदावरी नदी बंगाल की खाड़ी में जाकर मिलती है। कांचीपुरम पल्लवों की राजधानी थी। भारत में अंडमान और निकोबार लक्षद्वीप सहित मुख्य भूमि के समुद्र तट की कुल ऊंचाई सात हजार सात हजार पाँच सौ सोलह पॉइंट छह किलोमीटर है। बड़े बांधों के निर्माण के कारण पहले तो सामाजिक समस्याएं हैं, क्योंकि इससे बड़ी संख्या में किसान और आदिवासी विस्थापित होते हैं और इन्हें मुआवजा भी नहीं मिलता, और साथ ही इनकी पर्यावरणीय समस्याएं हैं क्योंकि इनसे बड़े स्तर पर वनों का विनाश होता है तथा जैव विविधता की क्षति होती है। राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण आयोग ने सितंबर 2022 में ई बाल निदान ऑनलाइन पोर्टल को नया रूप दिया है। ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की ओर से प्लासी के युद्ध का नेतृत्व रॉबर्ट रॉबर्ट क्लाइव ने किया था। पुस्तक मानसरोवर के लेखक प्रेमचंद हैं। गोकुलम केरल एफसी टीम ने सत्र 2021-22 की फर्स्ट लीग जीती। प्रोग्राम निर्देशों को संचालित करने के लिए रोम का उपयोग किया जाता है, जिसे कंप्यूटर में कभी भी नहीं बदला, कभी भी बदला ज, नहीं जा सकता। भारत में सितार के उस्ताद सितार मा, सॉरी सितार माएस्ट्रो के रूप में पंडित रविशंकर को जाना जाता है। इतनी बार अगर आप आ, इतनी बार इस क्वेश्चन को दिया गया है कि सितार वादक पंडित रविशंकर हैं, अगर आप इसको दो बार भी पढ़ लेंगे तो आपको ये सारे याद हो जाएंगे। प्रसिद्ध स्मारक आरामबाग बाबर द्वारा बनवाया गया था, यह उत्तर प्रदेश में स्थित है। विप्रो कंपनी ने सितंबर 2022 में मून लाइटिंग के आरोपों के तहत लगभग 300 कर्मचारियों को बर्खास्त कर दिया था। वर्ष 1956 की औद्योगिक नीति प्रस्ताव ने द्वितीय पंचवर्षीय योजना का आधार बनाया। प्रो कबड्डी लीग पीकेएल के आठवें संस्करण के फाइनल मैच में दबंग दिल्ली और पटना पायरेट्स के बीच मुकाबला हुआ था। भारतीय परमाणु कार्यक्रम का जनक होमी जे भाभा को माना जाता है। बड़ी मात्रा में विकिरण विकिरण चिकित्सा कैंसर कोशिकाओं को मारती है या उनके डीएनए को नष्ट करके उनकी वृद्धि को धीमा कर देती है। कैंसर कोशिकाएं जिनका डीएनए क्षतिग्रस्त हो जाता है कि उन्हें ठीक नहीं किया जा सकता, विभाजित होना बंद हो जाती हैं या नष्ट हो जाती हैं। जब क्षतिग्रस्त कोशिकाएं नष्ट हो जाती हैं तो वे टूट जाती हैं और शरीर से बाहर निकाल दी जाती हैं। स्पंज कोलाइड फोम का एक उदाहरण है। द्वितीय पंचवर्षीय योजना महान महालनोबिस के विचारों पर आधारित थी। हड़प नीति, विलय नीति, द डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स के नाम से जानी जानी, जानी जाने वाली नीति लॉर्ड डलहौजी ने अपनाई थी। एक प्रति एकांक आयतन पर लगने वाला बल दाब कहलाता है तथा किसी वस्तु पर लगने वाला बल उसकी गति की अवस्था में परिवर्तन कर सकता है, लेकिन उसकी आकृति में नहीं। ये दोनों कथन असत्य हैं। बारकोड रीडर आउटपुट डिवाइस नहीं है, जबकि मॉनिटर, डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर तथा प्लॉटर आउटपुट आउटपुट डिवाइस हैं। दक्षिण में छोटा अंडमान निकोबार द्वीप समूह से 10 डिग्री चैनल द्वारा अलग होता है। भारतीय भाला फेंक खिलाड़ी शिवपाल सिंह को डोपिंग के लिए वर्ष 2022 में 2025 तक निलंबित कर दिया गया था। फील्ड मार्शल के पद पर पदोन्नत होने वाले पहले भारतीय सैन्य अधिकारी सैम सैम मानेकशॉ सैम मानेकशॉ थे। आईसीसी पुरुष क्रिकेट टीम विश्व कप 2022 की मेजबानी भारत, सॉरी 2023 की मेजबानी भारत करेगा। भारतीयों को हथियार रखने से रोकने वाला आर्म एक्ट आर्म्स एक्ट 1878 ईस्वी में पारित किया गया था। महानदी द्रोणी का विस्तार विकल्पगत उड़ीसा, छत्तीसगढ़ और झारखंड राज्यों में है, न कि कर्नाटक में। महाराष्ट्र राज्य logistic is across different states leads 2022 में अचीवर्स राज्यों में प्रथम स्थान पर है। 28 जुलाई 2022 को भारतीय नौसेना को आईएनएस विक्रांत स्वदेशी विमान वाहक पोत सौंपा गया था। 2020 टोक्यो ओलंपिक खेलों में भारत ने एक स्वर्ण पदक जीता। कंट्रोल प्लस एस शॉर्टकट कुंजी का इस्तेमाल एम एस वर्ड तीन सौ पैंसठ में किसी फ़ाइल को सेव करने के लिए किया जाता है। कंट्रोल प्लस एस शॉर्टकट की का उपयोग। विकिरण प्रक्रिया में ऊष्मा स्थान स्थानांतरण के लिए किसी माध्यम की आवश्यकता नहीं होती। Gujarat university startup and entrepreneurship द्वारा लागू की गई हर स्टार्ट नाम की पहल का शुभारंभ अक्टूबर 2022 में राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू द्वारा किया गया था। एक नोस्ट्रो खाता वह खाता है जिसका रख रखाव एक भारतीय बैंक द्वारा विदेशों में लेन देन करने के उद्देश्य से आमतौर पर उस देश की मुद्रा में किया जाता है। मध्य प्रदेश भारत में 2019-20 के दौरान कुल उत्पादन का 33 प्रतिशत मैगजीन अयस्क का अग्रणी उत्पादक राज्य था। रुस्तम फ़िल्म के लिए अक्षय कुमार ने वर्ष 2017 में राष्ट्रीय पुरस्कार जीता था।
लिंगराज मंदिर भारत के उड़ीसा राज्य में स्थित है। उत्तरी गोलार्ध के उच्च अच्छा, उच्च अक्षांशों 50 डिग्री सेल्सियस माइनस सत्तर सत्तर डिग्री सेल्सियस में शानदार शंकुधारी वन पाए जाते हैं। इन्हें टैगा भी कहा जाता है। भारतीय संविधान की प्रस्तावना संयुक्त राज्य America, United States of America के नाम के संविधान से ली गई है। हेपेटाइटिस रोग दूषित भोजन पानी में मौजूद हेपेटाइटिस सी वायरस से होता है, जबकि विकल्पगत मलेरिया फीलपांव और डेंगू मच्छर के काटने से होता है। धुस्का झारखंड राज्य का सबसे लोकप्रिय खाद्य पदार्थ है। भारतीय संविधान के बयालीसवें संशोधन अधिनियम 1976 के तहत भारतीय संविधान की प्रस्तावना में पंथ निरपेक्ष शब्द को शामिल किया गया है। भारत ने क्रिकेट में महिला टी ट्वेंटी विश्व कप 2022 का खिताब जीता था। आवर्त सारणी की किसी भी तत्व में परमाणु संख्या प्रोटॉन की संख्या के बराबर तथा द्रव्यमान संख्या न्यूट्रॉन और प्रोटॉन की संख्या का योग होता है। मिस इंडिया वर्ल्ड वाइड 2022 खुशी पटेल ने जीता है। पपीता में विटामिन ए तथा पालक में लौह तत्व पाया जाता है। संयुक्त राज्य अमेरिका की पहली महिला उपराष्ट्रपति बनकर कमला हैरिस ने इतिहास रचा है। आरबीआई टूल मौद्रिक साधन के संदर्भ में गुणात्मक नैतिक प्रत्यायन संयोजन नहीं है। मनुष्यों में गर्दन धुराग्र धुराग्र संधि द्वारा सिर से जुड़ी होती है। वर्ष उन्नीस सौ तिरानवे में जब बंगाल में इस्तमरारी इस्तमरारी बंदोबस्त लागू किया गया था, तब गवर्नर जनरल चार्ल्स कॉर्नवालिस था। पश्चिमी हिमालय में बौद्ध शिक्षा का सबसे बड़ा केंद्र की गोम्पा हिमाचल प्रदेश राज्य में स्थित है। भारतीय स्वतंत्रता सेनानी सरदार वल्लभ भाई पटेल को भारत का बिस्मार्क भी कहा जाता है। शुष्क मृदाएं विशिष्ट शुष्क स्थलाकृति वाले पश्चिमी राजस्थान में अभिलाक्षणिक रूप से विकसित हुई हैं। भारतीय संविधान का अनुच्छेद दो नए राज्यों का प्रवेश या उनकी स्थापना से संबंधित है। वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार 2001 से 2011 की तक की भारत की जनसंख्या की वार्षिक वृद्धि पर वृद्धि दर चौसठ प्रतिशत है। एनसीआरबी का पूर्ण है national crime records bureau. Uday Shankar एक भारतीय नर्तक थे जिन्हें नृत्य की सम्मिश्रण फ्यूजन शैली के लिए जाना जाता है। अंतर्राष्ट्रीय बाघ दिवस उनतीस जुलाई को मनाया जाता है। 1206 से 1210 ईस्वी के दौरान कुतुबुद्दीन ऐबक ने शासन किया था। कुतुबुद्दीन ऐबक को और किस नाम से जाना था ये आप लोग कमेंट करके बताइए। बास्केटबॉल खेल में मैदान में पांच खिलाड़ी जबकि वॉलीबॉल खेल में मैदान में छह खिलाड़ी मौजूद होते हैं। किसी स्टार नेटवर्क में एन नोड को होस्ट नोड।
से जोड़ने के लिए एन माइनस वन लाइनों की इस आवश्यकता होती है। पृथ्वी की त्रिज्या 6371 किलोमीटर है। एम एस एक्सेल 365 में किसी सेल की सामग्री को रेखांकित करने के लिए कंट्रोल प्लस फोर शॉर्टकट कुंजी का उपयोग किया जाता है। बैंक आरक्षित निधि के संबंध में दिए गए दोनों कथन सही है। इन आरक्षित निधि को आंशिक रूप से नकदी के रूप में और आंशिक रूप से वित्तीय संसाधनों के रूप में रखा जाता है। नगद आरक्षित अनुपात सी आर आर वह जमा राशि है जो वाणिज्यिक बैंक भारतीय रिजर्व बैंक के पास रखते हैं। ऑस्ट्रेलियन ओपन 2022 में पुरुष एकल का खिताब राफेल नडाल ने जीता था। पंचायत भारतीय संविधान के भाग पंचायत भारतीय संविधान के भाग 9 के अंतर्गत आता है। भारतीय गेंडा, भारतीय जंगली गधा, निकोबारी कबूतर और रेगिस्तानी लोमड़ी में से निकोबारी कबूतर एक स्थानिक प्रजाति है। किसी मोमबत्ती की ज्वाला के पूर्ण दहन के बाह्य क्षेत्र का रंग नीला होता है। यू आर एल का पूर्ण रूप यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर है। ओरायन तारामंडल को शिकारी भी कहा जाता है। भूकंप, भूस्खलन, ज्वालामुखी तथा पवन में से पवन एक बहिर्जनित बल है। खेलो इंडिया यूथ गेम्स के चौथे संस्करण में हरियाणा ने कुल एक सौ सैंतीस पदक जीते थे। मांग के नियम के अनुसार किसी वस्तु के लिए उपभोक्ता की मांग वस्तु की कीमत से प्रतिलोमता संबद्ध नहीं संबद्ध होनी चाहिए। मादक लिकर, बैंकिंग, डाक और तार तथा राज्यों के लेखाओं की परी संपरीक्षा में से मादक लिकर भारतीय संविधान की सातवीं अनुसूची की संघ सूची के अंतर्गत नहीं आता है। कायिक प्रवर्धन, मुकुलन तथा बीजाणु निर्माण ये पौधों में प्रजनन के अलैंगिक रूप हैं, जबकि परागण पौधों में प्रजनन का लैंगिक रूप है। विकल्पगत Mumbai Indians team Indian Indian Premier League के पंद्रहवें संस्करण के प्ले ऑफ में नहीं पहुंच पाई। पाटलिपुत्र की सामग्री उपन्यास के लिए प्रोफेसर शरद पगारे को व्यास सम्मान प्राप्त हुआ था। Ayushman Bharat digital mission ABDM का क्रियान्वयन करने वाली संस्था का नाम N H A national health authority है। पांड्यों की राजधानी क्या थी? मदुरै। मोहिनीअट्टम भारत के केरल राज्य से संबंधित है, जिसका नाम पौराणिक दिव्य दिव्य मोहिनी से लिया गया है। अहमदाबाद में पहली सूती कपड़ा मिल 1861 ईस्वी में शुरू हुई थी। International Union for Conservation of Nature IUCN के अनुसार एशियाई भैंस एक दुर्लभ प्रजाति है।
केंद्रीय गृह मंत्रालय ने वर्ष 2022 में Popular Front of India PFI और उसके सहयोगियों पर पाँच वर्षों के लिए प्रतिबंध लगा दिया है। एम एस वर्ड तीन सौ पैंसठ में कर्सर को एक शब्द के बाईं ओर ले जाने के लिए कंट्रोल प्लस लेफ्ट एरो की शॉर्टकट कुंजी की का इस्तेमाल किया जाता है। जबलपुर नर्मदा नदी के तट पर स्थित है। गैर पारंपरिक आजीविका एनटीएल में लड़कियों के कौशल को बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना में शामिल किया गया है। ओ एम पी एस वन सीमांत उपभोग प्रवृत्ति एम पी एस की सही सीमा को इंगित करता है। कथक उत्तर भारत का प्रमुख शास्त्रीय नृत्य है। भारतीय संविधान की दसवीं अनुसूची में दल परिवर्तन के आधार पर निर्भरता के बारे में उपबंधों का उल्लेख किया गया है। प्रशांत महासागर का आकार पूर्णतः अंडाकार है, यह कथन सत्य है। फीफा महिला बास्केटबॉल विश्व कप 2022 का संयुक्त 2022 का खिताब संयुक्त राज्य अमेरिका ने जीता है। अप्रैल 2022 में पाकिस्तान के नए प्रधानमंत्री के रूप में शहबाज शरीफ को चुना गया है। डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम भारत में integrated guided missile development programme IGMDP के वास्तुकार थे। चिकनगुनिया एंडीज मच्छर के कारण होने वाला एक संक्रामक संक्रामक रोग है। ब्रह्मांड के लिए दूसरा शब्द कॉस्मोस है। दक्षिण अफ्रीका में रंगभेद को खत्म करने के लिए नेल्सन मंडेला को नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। भारतीय संसद में प्रत्यक्ष कर संहिता डायरेक्ट टैक्स कोड बिल वर्ष 2010 में पेश किया गया था। रोहतांग दर्रा कुल्लू घाटी को भारत के हिमाचल प्रदेश के लाहौल और स्पीति घाटियों से जोड़ता है। मासिक भत्ता वितरण payroll automation payroll automation for disbursement disbursement of monthly allowance P A D M A का शुभारंभ जून 2022 में रक्षा मंत्रालय द्वारा किया गया था। पारसनाथ शिखर झारखंड का सबसे ऊंचा शिखर है। सितंबर 2022 में भारत के अटॉर्नी जनरल महान्यायवादी के रूप में आर वेंकट वेंकटरमणी को नियुक्त किया गया था। रमन अपने वाहन में पश्च दृश्य दर्पण का प्रयोग करना चाहता है, इसके लिए उसे उत्तल दर्पण का प्रयोग करना चाहिए। नीत एक इनपुट डिवाइस का नीति एक इनपुट डिवाइस का उपयोग करना चाहती है जो उपयोगकर्ता की उंगली की चाल और नीचे की ओर पड़ने वाले दबाव को भांप कर काम करती है। उसे टच पैड का उपयोग करना चाहिए। वर्ष 2022 के 36 में भारतीय राष्ट्रीय खेलों में योगासन में पूजा पटेल स्वर्ण पदक जीतने वाली पहली खिलाड़ी बनी। डल को श्रीनगर के आभूषण के नाम से भी जाना जाता है। भारत ने फीफा अंडर 17 महिला विश्व कप 2022 की मेजबानी की थी। आगा खां पैलेस महाराष्ट्र के पुणे शहर में है। श्री मणि प्रसाद का संबंध हिंदुस्तानी गायन संगीत शैली से है। भारत में दहेज प्रतिषेध अधिनियम वर्ष 1961 में पारित किया गया था।
भारत की पहली महिला मुस्लिम शासिक शासिका रजिया सुल्तान थी। मौर्य साम्राज्य काल से कुछ समय पूर्व लगभग 2400 वर्ष पहले चीन ने चीन में सम्राटों ने विशाल दीवार का निर्माण शुरू कर दिया था। विल स्मिथ को वर्ष 2022 में प्रमुख भूमिका के लिए सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का ऑस्कर पुरस्कार दिया गया। वर्ष 2022 की स्थिति के अनुसार भारत दुनिया की पांचवी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था है। नाममात्र जीडीपी द्वारा मापा गया। भारत में आयुध अधिनियम वर्ष उन्नीस सौ उनसठ में पारित किया गया था। सिंधु घाटी सभ्यता के दौरान हड़प्पा शहर अस्तित्व में था। कलारी पयट्टू एक प्राचीन मार्शल आर्ट है जिसकी उत्पत्ति प्रायद्वीपीय भारत में योद्धाओं के सैन्य प्रशिक्षण के एक भाग के रूप में हुई थी। डेटा ट्रांसमिशन के हाफ डुप्लेक्स मोड में डेटा का प्रवाह दोनों दिशाओं में होता है, लेकिन एक समय में केवल एक ही दिशा में डेटा का प्रवाह हो सकता है। जब बैंक अपना अधिशेष धन धन आरबीआई में जमा करता है तो आरबीआई इस बैंक को कुछ ब्याज देता है। इस ब्याज का रिवर्स रेपो दर के नाम से जाना जाता है। विश्व का सबसे ऊंचा पठार कौन सा है? तिब्बत का पठार। घन वाद्य एक ठोस वाद्य यंत्र है। मैक्स वर्ष वर्ष मेर्स मैक्स वर्स्टापेन ने जापानी फार्मूला वन ग्रैंड प्रिक्स 2022 जीता। डेविस कप टेनिस से संबंधित है। मदरबोर्ड कंप्यूटर के आवश्यक प्रसंस्करण भागों को धारण करने वाला प्रमुख सर्किट बोर्ड है। भारतीय संविधान का अनुच्छेद 50 कार्यपालिका से न्यायपालिका के पृथक्करण से संबंधित है। विश्व बैंक ने भारत गुजरात राज्य के लिए system reform endeavour for transformed health achievement श्रेष्ठ के लिए मई 2022 में 350 मिलियन अमेरिकी डॉलर की सहायता को मंजूरी दी थी। नीलिमा कालबेलिया नृत्य करती हैं। यह नृत्य शैली राजस्थान राज्य से संबंधित है। प्रसिद्ध उपन्यास दुर्गेश नंदिनी बंकिम चंद्र चटर्जी, बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय द्वारा लिखा गया। एक गेंद में तीन हज़ार इकाई का संवेग है। यदि गेंद का वेग दोगुना कर दिया जाए तो गेंद का नया संवेग 6000 इकाई होगा। पूर्वी तट का रीजनल नाम मालाबार तट नहीं है। कुष्ठ एक जीवाणु जनित बैक्टीरियल रोग है। अक्टूबर 2022 में संयुक्त राष्ट्र बहुआयामी निर्धनता सूचकांक के, के अन, सूचकांक के अनुसार विश्व में सबसे ज़्यादा निर्धन लोग कहाँ रहते हैं? भारत में। परावर्तन कोण किस कि, किसी आपतित किरण का परावर्तित किरण से अभिलंब पृष्ठ पर मापा गया कोण है। प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना पीएमजेएवाई भारत सरकार द्वारा वर्ष 2018 में सबसे कमज़ोर वर्गों को स्वास्थ्य सुविधा प्रदान करने के लिए शुरू किया गया महत्वाकांक्षी कार्यक्रम है। मोहम्मद तुगलक ने।
अजीज खुम्मार एक वाइन डिस्टिलर शराब बनाने और बेचने वाले को ऊंचे प्रशासनिक पद पर बैठाया था। सितंबर 2022 में लॉन्च किए गए जलदूत एप्लीकेशन का उपयोग ग्राम रोजगार सहायता द्वारा कुएं का जल स्तर को मापने के लिए किया जाता है। आंवला से सुंदरबन तक का मैदान लगभग 1800 किलोमीटर तक फैला है। सॉरी, यहाँ मैंने आंवला बोल दिया है, यहाँ अंबाला से सुंदरबन तक का मैदान लगभग 1800 किलोमीटर तक फैला है, लेकिन इसकी ढाल में गिरावट मुश्किल से 300 मीटर है। भारत का सबसे ऊंचा शिखर कौन सा है? कंचनजंगा। अक्टूबर 2022 में चंद्रयान टू द्वारा पहली बार चंद्रमा पर सोडियम की बहुतायत में उपस्थिति का पता चला। हरनाज कौर संधू एक भारतीय मॉडल और सौंदर्य प्रतियोगिता टाइटल धारक है, जिन्हें जिन्हें मिस यूनिवर्स 2021 का ताज पहनाया गया था। अस्पृश्यता अस्पृश्यता अनटचेबिलिटी के मुद्दे भारतीय संविधान के अनुच्छेद 17 द्वारा रद्द कर दिए गए हैं। गलदान नामचोट त्योहार एक महान बौद्ध संत जे चोंखापा जे चोंखापा के जन्मदिन का प्रतीक है। विंबलडन 2022 में महिला एकल का खिताब एलेना रिवा, रिबाकिना ने जीता था। ममता बनर्जी ने उन्नीस सौ अट्ठानवे में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस से अलग होने के बाद तृणमूल कांग्रेस की स्थापना और उसके अध्यक्ष बन गईं। पश्चिमी घाटी की ऊंचाई उत्तर से दक्षिण की ओर घटती जाती है, यह कथन असत्य है। सैम अपनी सेम अपनी प्रेजेंटेशन प्रेजेंटेशन ईमेल के माध्यम से कई लोगों के साथ साझा या शेयर करता है। इसके लिए एम एस पावर पॉइंट तीन सौ पैंसठ के शेयर विकल्प का उपयोग करना होगा। Pakistan team Asia cup final 2022 में हार गई थी। ऊर्ध्वापातन प्रक्रिया द्वारा ठोस पदार्थ सीधे गैस में परावर्तित हो जाता है। भारत में उष्ण कटिबंधीय पर्णपाती वन के वृक्ष शुष्क ग्रीष्मकाल में लगभग छह से आठ सप्ताह तक अपनी पत्तियां गिराते हैं। चंबल महानदी, केन नदी तथा बेतवा नदी में से महानदी मालवा पठार की महत्वपूर्ण नदी नहीं है। Natural language processing NLP artificial intelligence की एक शाखा है जो कंप्यूटर को मानव भाषा समझने में, मानव भाषा की व्याख्या करने तथा उसमें हेरफेर करने में मदद करती है। टेरिडोफाइटा, एंजियोस्पर्म्स, स्पर्म्स, हेमिकॉर्डेटा, थैलोफाइटा में से हेमिकॉर्डेटा पादप जगत का उपसमूह नहीं बल्कि जंतु समूह एनिमेलिया का उपसमूह है। शेष सभी पादप समूह के उपसमूह हैं। अर्थव्यवस्था में समाजवादी समाज के संदर्भ में निम्न कथन सही है।
सरकार यह निर्णय लेती है कि किन वस्तुओं का उत्पादन किया जाए। समाजवाद में माल का वितरण दोनों की आवश्यकता के आधार पर किया जाना चाहिए। भारतीय राष्ट्रीय भुगतान निगम की स्थापना भुगतान और निपटान प्रणाली प्रणाली अधिनियम 2007 के प्रावधानों के तहत की गई थी। भारतीय मानक ब्यूरो उपभोक्ता मामले विभाग, खाद्य एवं सार्वजनिक वितरण विभाग के तत्वावधान में कार्य करने वाला एक वैधानिक निकाय है। अनंत की मां ने उसे रात में पेड़ों के नीचे नहीं सोने की सलाह दी, क्योंकि पेड़ रात में कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ते हैं, नीम और पीपल को छोड़कर। भारत में राष्ट्रीय सांख्यिकी दिवस 29 जून को मनाया जाता है। करीना कपूर ने द प्रेगनेंसी बाइबल पुस्तक लिखी है। भारत दालों का सबसे बड़ा उत्पादक और दालों का सबसे बड़ा उपभोक्ता है। दिल्ली के प्रसिद्ध लौह स्तंभ का निर्माण गुप्त वंश के शासक ने करवाया था। किस शासक ने करवाया था उसका नाम आप लोग कमेंट करके बताइए। भारत के संविधान में चीन के संविधान से कोई विशेषता नहीं ली गई है, जबकि विकल्पगत संयुक्त राज्य अमेरिका से मूल अधिकार, ब्रिटेन से संसदीय प्रणाली तथा फ्रांस से गणतंत्रात्मक और प्रस्तावना में स्वतंत्रता, समता, बंधुता के आदर्श का सिद्धांत लिया गया है। सांची का स्तूप मध्य प्रदेश राज्य में स्थित है। Syed Mushtaq Ali trophy wicket cricket के 20 ओवर के फॉर्मेट से तथा विजय हजारे ट्रॉफी क्रिकेट के 50 ओवर के फॉर्मेट से संबंधित है। पिट्स इंडिया एक्ट सत्रह सौ चौरासी ईस्वी में पारित किया गया था। कुटुंब न्यायालय संशोधन विधेयक 18 जुलाई 2022 को लोकसभा में पेश किया गया था। यह विधेयक कुटुंब अधिनियम उन्नीस सौ चौरासी में संशोधन करता है तथा राज्य सरकारों को कुटुंब न्यायालय स्थापित करने की अनुमति देता है। हालांकि यह अधिनियम पंजाब और तमिलनाडु राज्य में लागू नहीं है। हिंदुस्तानी शास्त्रीय गायक भीमसेन जोशी किराना घराना से संबंधित है। मार्च 2021 के अनुसार बिहार में बिहार राज्य में निर्यात प्रसंस्करण क्षेत्र नहीं है। 1973 में मद्रास संगीत अकादमी द्वारा तंजौर बाला सरस्वती को भरतनाट्यम नृत्य में योगदान के लिए संगीत कलानिधि की उपाधि से सम्मानित किया गया था। 2021 में भारत के सलामी बल्लेबाज रोहित शर्मा नामीबिया के खिलाफ में मैच के दौरान टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में 3000 रन पूरे करने वाले तीसरे बल्लेबाज बने। कोशिका झिल्ली कार्बोहाइड्रेट, लिपिड और प्रोटीन से बनी होती है। अधिकांश इतिहासकार विजयनगर साम्राज्य का शब्द प्रयोग करते हैं। समकालीनों ने समकालीनों ने इसे कर्नाटक साम्राज्य राज्यमु के रूप में वर्णित किया है। साम्राज्यमु। गोवा राज्य ने 1 से 3 नवंबर 2023 2022 तक तीन दिवसीय सिविल एयर नेविगेशन सेवा संगठन सी ए एन एस ओ सम्मेलन की मेजबानी की थी। मध्य प्रदेश राज्य में ग्यारहवीं शताब्दी की भोजशाला की संरचना का निर्माण परमार राजवंश परमार राजवंश के संरक्षण में किया गया। मुहर्रम त्योहार को तेलंगाना में पीरला पांडुगा पांडुगा के नाम से जाना जाता है। राष्ट्रपति श्रीमती द्रौपदी मुर्मू ने सितंबर 2022 में 2025 तक भारत में टीबी को खत्म करने के लिए प्रधानमंत्री टीबी मुक्त भारत अभियान का शुभारंभ किया। पैंथेरा टाइग्रिस प्रजाति के लिए विश्व में एकमात्र मैंग्रोव आवास सुंदरबन है। राक्षस ताल सतलुज नदी के उद्गम से संबंधित है। क्रिकेट खेल प्रतियोगिता में सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी दी जाती है। मद्रास का वेद समाज ब्रह्म समाज से प्रेरित था। उदय शंकर को भारत में आधुनिक नृत्य का जनक माना गया। विकल्पगत आत्माराम पांडुरंग ब्रह्म समाज से संबंधित नहीं है, जबकि राजा राममोहन राय को ब्रह्म समाज के संस्थापक थे। या राजा राममोहन राय को ब्रह्म समाज का संस्थापक माना जाता है। केशव चंद्र सेन और देवेंद्र नाथ टैगोर इनके सहयोगी थे। भारतीय संविधान के अनुच्छेद 317 लोक सेवा आयोग के सदस्य को हटाने और निलंबन से संबंधित है। स्त्रीकृत रेत और बजरी की एक लंबी विसर्पी कटक को एशकेर के रूप में जाना जाता है। वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार लक्षद्वीप की पुरुष साक्षरता दर सर्वाधिक है। फास्टिंग फीस्टिंग शीर्षक पुस्तक की लेखिका अनीता देसाई हैं। स्वरोजगार सुसाध्य बनाने के लिए 10 लाख रुपए तक का समपार्श्विक मुक्त ऋण प्रदान करने के लिए 2015 में भारत सरकार द्वारा प्रधानमंत्री मुद्रा योजना पीएमएमवाई लागू की गई थी। मई उन्नीस सौ बयासी में हुए चुनावों में केरल राज्य में पहली बार ईवीएमएस का प्रयोग किया गया। गुप्त साम्राज्य का प्रसिद्ध स्रोत प्रयाग प्रशस्ति को इलाहाबाद स्तंभ शिलालेख के रूप में भी जाना जाता है। मेंडेलीव आवर्त सारणी की 150वीं वर्षगांठ मनाने के लिए यूनेस्को द्वारा वर्ष 2019 को international year of the
International year of the award का इंटरनेशनल ईयर ऑफ the का अवार्ड दिया गया है। 2019 को इंटरनेशनल ईयर ऑफ the का आयोजन किया गया है।
तो फ्रेंड्स, आज की हमारी ये currentअफेयर्स की क्लास यहीं समाप्त होती है। आप लोगों से निवेदन है कि जो भी जो भी हमारे चैनल पे नए लोग हैं वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आने वाली जो वन लाइनर current affairs है वो आप सभी को मिल सके। धन्यवाद।